हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? बढ़िया, first class. Myself Devendra Agarwal, team maths CLC। सबसे पहली बात, आज आपका थर्टींथ टेस्ट है। ट्वेल्व टेस्ट हो चुके हैं आपके, अच्छे से बहुत ही बढ़िया हुए होंगे उम्मीद है। अब ये जो थर्टीन टेस्ट है इसमें आपके टॉपिक्स हैं इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन और मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन। तो चलो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। तो सबसे पहला क्वेश्चन किसका है? आईटीएफ प्लस डिफरेंशिएशन दोनों का यूज किया गया है। देखो क्या है क्वेश्चन, y बराबर tan inverse of cos x upon one plus sin x, कैसे करेंगे डिफरेंशिएट? सबसे पहली बात, डायरेक्ट यदि डिफरेंशिएट करते हो आप तो काफी लेंथी हो जाएगा, तो इसलिए मैंने क्या किया, इसमें कुछ फॉर्मूले यूज कर लिए। ट्रिग्नोमेट्री एक ऐसा पार्ट है जो बिल्कुल हवा पानी की तरह है ना, जिसके आपको फॉर्मूले याद होने चाहिए, एकदम टिप पर होने चाहिए आपके फॉर्मूले। रात को कोई बारह बजे भी उठा के पूछ ले कि हाँ भाई बता cos x का हाफ एंगल फॉर्मूला क्या होगा, बता दो कि तीन फॉर्मूले होते हैं, cos square minus sine square x और one minus two sine square, two cos square minus one, है ना, ये तीन फॉर्मूले होते हैं। अब इसमें एंगल क्या है, x है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा एंगल x by two आ जाएगा दोनों में, ठीक है। और लास्ट फॉर्मूला क्या होता है, cos square minus sine square, ठीक है, x by two angle के साथ। तो ये आपको टिप पर होना चाहिए, ठीक है। तो शुरू करते हैं, चलो सबसे पहले बताओ cos x को क्या लिख लोगे आप? cos x को लिख सकते हो cos square x by two minus sine square x by two, और नीचे क्या आ जाएगा, वन को लिख दो sine square x by two plus cos square x by two plus sine x का हाफ एंगल फॉर्मूला बताओ, sine x by two into cos x by two, ठीक है। तो ये हो गया आपका ट्रिग्नोमेट्री फॉर्मूला का यूज। अब ये देखो ध्यान से क्या बन रहा है ऊपर, a square minus b square क्या हो जाएगा, a minus b into a plus b, और नीचे क्या आ रहा है, sine x sine square x by two plus cos square x by two plus two sine x by two cos x by two. तो नीचे वाला तो होल स्क्वायर बन गया किसका, साइन प्लस कॉस का, तो नीचे वाले को लिख दो आप cos x by two plus sine x by two का होल स्क्वायर, और ऊपर क्या हो गया बताओ, ऊपर हो जाएगा a minus b into a plus b, तो cos x by two minus sine x by two into cos x by two minus sine x by two plus sine x by two, ठीक है, माइनस पहले ले लिया ना इसलिए। और आगे क्या चल रहा है, टेन इनवर्स, ठीक है। अब देखो एक तो कैंसिल आउट हो गया, कौन सा वाला, माइनस वाला पार्ट, क्या बच गया अपना, cos x by two plus sine x by two upon, एक मिनट, नीचे प्लस का होल स्क्वायर बना था क्या, तो कौन सा वाला कैंसिल आउट होगा, प्लस वाला, ये माइनस वाला बचेगा, ठीक है। तो क्या बच गया, cos minus sine upon cos plus sine. तो मैं इसको लिख दूं दोबारा से एक बार और, ये हो गया आपका tan inverse cos minus sine upon cos plus sine. याद आ गया होगा आपको कैसे करते हैं, ऊपर नीचे cos से डिवाइड कर दो तो क्या बन जाएगा ये tan pi by four minus x by two, और आगे क्या है टेन इनवर्स, तो क्या बचेगा अपना pi by four minus x by two बचेगा। तो y की जो वैल्यू है वो आ गई pi by four minus x by two, d y upon d x कितना आ जाएगा बताओ, d y upon d x आ जाएगा आपका पाई बाई फोर का जीरो और इसका आ गया माइनस का हाफ, तो इसका जो डेरिवेटिव है वो कितना आ रहा है, माइनस हाफ आ रहा है, ठीक है। तो ये आपके लेकिन इतना टाइम लगाने की जरूरत नहीं है आपको, आप तो क्या है सिंपल सा करोगे, कॉस एक्स को सोचो सीधे क्या होता है अपना cos square minus sine square, नीचे वाला क्या होता है साइन प्लस कॉस का होल स्क्वायर बन जाएगा, तो क्या बचेगा cos minus sine upon cos plus sine, that is tan pi by four minus x by two, ठीक है, ऐसे करना है। चलो चलते हैं नेक्स्ट, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड के लिए चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या कह रहा है ये देखो, let f be a differentiable function such that f dash four बराबर फाइव। तो पहली बात तो ये क्या कहना चाह रहा है कि एफ डैश फोर की वैल्यू आपको दे रखी है कितना, फाइव, और क्या कह रहा है लिमिट निकालनी है अपने को इसकी। चलो तो सबसे पहले लिमिट निकालने का तरीका क्या होता है ये पता करते हैं अपन कि कौन सी वाली फॉर्म बन रही है, ठीक है। तो सबसे पहले आपने लिमिट को पुट किया टू, तो टू पुट करोगे क्या आ जाएगा एफ फोर माइनस ये भी क्या बन गया एफ फोर अपॉन में क्या हो गया टू माइनस टू जीरो, तो जीरो बाई जीरो का फॉर्म बन रहा है, ठीक है, जीरो अपॉन जीरो का फॉर्म बन रहा है, तो क्या किया जाए बताओ, एल एच रूल लगा लें, एल हॉपिटल रूल लगाओगे तो क्या बन जाएगा ये आपका limit x tending to two, ऊपर वाले का डेरिवेटिव ये तो कांस्टेंट है तो जीरो हो गया, उसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा बताओ एफ डैश एक्स स्क्वायर, और चेन रूल से एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स, नीचे वाले का डेरिवेटिव कितना आ जाएगा वन। तो अब देखो अपने पास जो फंक्शन है क्या दे रखा है वो अपने को फ्रैक्शन आ गया अपने पास माइनस का ये, तो एक काम करो अब एक्स की वैल्यू टू रखोगे तो कितना आ जाएगा देखो माइनस का एफ, ये तो टू टू जा फोर इंटू ये टू टू जा फोर अपॉन में वन, तो वैल्यू कितनी आ गई आंसर चेक कर लो, एफ फोर की वैल्यू एफ डैश फोर की वैल्यू दे रखी थी अपने को कितनी फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो माइनस का ट्वेंटी, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ ठीक है। ठीक है, चलें आगे, चलो next question number three, if y बराबर ये दे रखा है अपने को, then इसका वैल्यू क्या होगा। तो देखो सबसे पहली बात तो ये हो गई कि अपने को फंक्शन y इक्वल टू दे रखा है एक एक्सप्रेशन, तो अपने को dy upon D x और d two y upon d x, d two y upon d x two की वैल्यू निकालनी है। तो एक काम करें पहले तो डिफ्रेंशिएट कर लो, तो क्या हो जाएगा dy upon d x equals to क्या आ जाएगा बताओ, ये तो कांस्टेंट है, कॉस का डिफ्रेंशिएशन माइनस साइन, ठीक है, माइनस नहीं प्लस आएगा, अब b cos log x to the base e, ठीक है, log x का डिफ्रेंशिएशन भी होगा ना चेन रूल से, log x का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा वन अपॉन एक्स, ठीक है, क्योंकि बेस क्या है e तो ln x है ये। चलो एक काम करें अब x का एलसीएम लेकर इधर ले आए, तो x को इधर ले आओ, तो x इंटू क्या आ गया dy upon d x equal to में क्या बच गया माइनस का a sine l n x plus b cos l n x, ठीक है।
अब एक काम करो, अब एक काम करो, एक बार और डिफरेंशिएट कर दो, तो इसमें प्रोडक्ट रूल लगा लो आप। प्रोडक्ट रूल लगाओगे तो क्या हो जाएगा, x का differentiation one into d y upon d x plus x into d y upon d x का वाई डबल डैश आ जाएगा, है ना, d two y upon d x two, बराबर में क्या आ जाएगा बताओ, माइनस का ए साइन, साइन का क्या हो गया differentiation cos L N x, और एल एन एक्स का क्या हो गया वन अपॉन एक्स। आगे चलें, कॉस का डिफरेंशिएशन क्या होगा, माइनस होगा, तो minus sine L N x और एल एन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा वन अपॉन एक्स। फिर से एक और एक्स आ गया नीचे, फिर से आप एलसीएम लेके एक्स को इधर ले आओ, तो क्या बन जाएगा ये x into y dash plus x square into y double dash बराबर में क्या आ गया, माइनस साइन कॉमन ले लें दोनों में से, तो माइनस साइन कॉमन लोगे तो अंदर क्या बचेगा, a cos L N x plus b sine L N x. ठीक है, तो क्या आंसर आ गया अपना, ये जो लिखा हुआ है a cos L N x plus b sine L N x, वो क्या था अपना, वो था अपना ये, ये क्या था वाई, तो क्या वैल्यू आ रही है माइनस ऑफ वाई, तो इसका जो वैल्यू आएगा वो क्या आएगा, माइनस वाई आएगा, तो ऑप्शन नंबर फोर ठीक होगा। सही है, चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है, लेट एफ एक्स बराबर ये where p is a constant then the value of p for which f double dash zero बराबर जीरो है। तो एक काम करें, पहले एफ एक्स क्या है, एक डिटर्मिनेंट दे रखा है अपने को, एफ एक्स क्या दे रखा है अपने को, एक डिटर्मिनेंट गिवन है। तो मेरे को ये बताओ, ये जो डिटर्मिनेंट आपको गिवन है, तो डिफरेंशिएशन ऑफ डिटर्मिनेंट आपने क्या पढ़ा है, एक बार में अपन एक ही रो को डिफरेंशिएट करते हैं, फिर प्लस सेकंड टाइम में सेकंड रो को और थर्ड टाइम में थर्ड रो को। तो सबसे पहले तो आप ये देखो कि जो फर्स्ट रो है ना, बस उसी में एक्स आ रहा है, बाकी दोनों जो रो है वो कैसी है, कांस्टेंट है, तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी दोनों का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, तो बाकी दोनों को डिफरेंशिएट करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ क्या करेंगे अपन, एक ही को डिफरेंशिएट करेंगे। तो बताओ मेरे को एफ डैश एक्स क्या आएगा, एफ डैश एक्स आ जाएगा बेटा, डिटर्मिनेंट क्या आ जाएगा बताओ, three x square plus cos x और कॉस का माइनस साइन एक्स, बाकी सब as it is, six minus one zero, p p square p cube, ठीक है, और बाकी दोनों डिटरमिनेंट क्या आ जाएंगे, जीरो आ जाएंगे। क्यों, क्योंकि सेकंड रो और थर्ड रो में एक्स का कोई भी टर्म नहीं आ रहा। ठीक है, ये तो क्या आ गया एफ डैश एक्स। अब ये क्या पूछ रहा था आपसे, एफ डबल डैश के बारे में, तो एक बार और डिफरेंशिएट कर लेते हैं अपन, तो एक बार और डिफरेंशिएट कर लो, तो बताओ जरा एफ डबल डैश क्या आ जाएगा, एफ डबल डैश आ जाएगा आपका यहाँ सिक्स एक्स, यहाँ माइनस का साइन, यहाँ माइनस का कॉस, माइनस का कॉस और बाकी सब as it is, six minus one zero, p p square p cube, ये पी क्यूब है, है ना। ठीक है, अब देखो आ जाओ, तो एफ डबल डैश जीरो की वैल्यू क्या दे रखी है इन्होंने, जीरो गिवन है, तो एफ डबल डैश में क्या रख दो आप, जीरो पुट कर दो एक्स की जगह, तो एफ डबल डैश जीरो बताओ क्या आ जाएगा यहाँ से, बड़ा एफ डबल डैश जीरो आ जाएगा आपका X की वैल्यू आपने जीरो रखी तो ये तो टर्म, ये तो क्या हो गया, जीरो हो गया ये वाला एलिमेंट। साइन जीरो की वैल्यू जीरो, कॉस जीरो की वैल्यू वन, तो ये जो डिटर्मिनेंट है वो क्या बन के आ रहा है आपका, zero zero minus one six minus one zero P P square P cube, ठीक है। कर लो इसको सिंप्लीफाई। इस वाले एलिमेंट के लिए अपने को क्या करना है, एक्सपेंड करना है इस डिटर्मिनेंट को। तो माइनस वन के लिए क्या आ जाएगा, six into P square plus P, तो क्या आ जाएगा, minus one into six P square plus P equal to क्या दे रखा है अपने को, जीरो। तो इसको कर लो मल्टीप्लाई, पी कॉमन ले लो, सिक्स पी प्लस वन रह गया इक्वल टू जीरो, तो पी की वैल्यू दो आ रही है, एक आ रहा है जीरो और एक आ रहा है माइनस का वन अपॉन सिक्स, तो दो वैल्यू आएंगी माइनस वन और zero, minus one upon six और जीरो, ठीक है। चलें आगे। तो कुछ नहीं करना, डिफरेंशिएशन के लिए ध्यान रखना है कि डिटर्मिनेंट का जो डिफरेंशिएशन करते हैं अपन वो एक बार में एक ही रो का होता है ना। तो फर्स्ट टाइम में फर्स्ट रो को किया, बाकी दोनों टाइम में क्या हो जाएगा, उसका डेरिवेटिव जीरो आ जाएगा, है ना, क्योंकि उसमें कोई भी एक्स का एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, F of x plus Y बराबर है f x into f y के for all x and y. F three का वैल्यू फोर दे रखा है, एफ डैश जीरो सिक्स दे रखा है। देखो क्या करेंगे, एफ डैश थ्री निकालना है ना आपको, तो एक काम करो पहले तो आप एफ डैश थ्री निकालना है तो आप जब भी फंक्शनल इक्वेशन का ऐसा कोई क्वेश्चन आ रहा है तो पहले उसमें आप एक्स और वाई की वैल्यू पुट कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा है देखो बेटा, डिफरेंशिएशन की बात हो रही है, किसकी, डेरिवेटिव की, एफ डैश की। तो एक काम करेंगे अपन, वाई की वैल्यू आप रख दो इसमें कितना, थ्री रख दो। वाई की वैल्यू थ्री रखने से क्या होगा, एफ थ्री की वैल्यू तो अपने को दे ही रखी है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो वाई की वैल्यू थ्री रख दी तो क्या हो जाएगा, f of x plus three बराबर f x into f three, सही है। अब इसका आप डेरिवेटिव निकाल लो, तो डेरिवेटिव क्या आ जाएगा इसका, f dash with respect to x आपने डिफरेंशिएट कर लिया इसको, ठीक है। क्या हो जाएगा, f dash x into f three का वैल्यू कितना था, कांस्टेंट है, फोर आ जाएगा, ठीक है। चलो एफ डैश ही आ गया। अब आपको देखो ये जो इक्वेशन है इसमें मैं एक्स की जगह क्या पुट करूं कि मेरे को ये एफ डैश थ्री का वैल्यू मिल जाए, और एफ डैश जीरो दे रखा है अपने को कितना, सिक्स। तो एक काम करते हैं, एक्स की जगह जीरो रख दो आप, एक्स की जगह जीरो पुट कर दो, तो ये तो बन जाएगा आपका एफ डैश थ्री, ये आ जाएगा four into f dash zero, और एफ डैश जीरो का वैल्यू कितना दे रखा है आपको, सिक्स, तो कितना आंसर आ जाएगा सीधे चौबीस आ जाएगा एक बार में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट होगा। क्लियर, चलें आगे। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, y equal to tan inverse of this, देखो पहली बात तो ये समझो कि जब भी अपने पास टेन इनवर्स में सीरीज आ रही है तो आपको पहले तो सबसे पहले क्या करना है, सिग्मा की फॉर्म में कन्वर्ट कर लो इसको। जब भी सीरीज आ रही है कोई भी टेन इनवर्स में या कॉस इनवर्स में ना, तो कोशिश करो पहले टेन इनवर्स में कन्वर्ट कर लो। टेन इनवर्स में कन्वर्ट हो जाए उसके बाद क्या करोगे, इसको आप इस तरीके से लिखोगे कि tan inverse A minus tan inverse B का फॉर्म बन जाए, ठीक है। तो मैं जैसा कि देख पा रहा हूं, मेरे को पता है कि सबसे पहले क्या करना होता है अपने को, बताओ। फर्स्ट टर्म ले लूं मैं इसका। फर्स्ट टर्म में देखो क्या हो रहा है, वन को अलग कर दो, जो बचा हुए दो एलिमेंट्स रह गए इनको क्या करोगे आप, x into x plus one की फॉर्म में लिख दो। मेरी बात समझ आ रही है? सबसे पहली बात वन को आप सेपरेट कर लो, क्योंकि फॉर्मूला क्या बनता है अपना, tan A minus tan B upon one plus one minus tan A tan B, tan A minus tan B upon one plus tan A tan B, ये होता है। तो वन प्लस, तो वन के फॉर्म वन अलग कर लो उसमें से, ठीक है ना, वन साथ में है किसी के तो वन वहां से अलग कर लो, ठीक है। तो क्या बच गया आपका, x into x plus one रह गया। नेक्स्ट अगला जो टर्म है वो क्या है, टेन इनवर्स ऑफ this. इसमें बताओ क्या करा जाए, वन को अलग करो पहले नीचे, वन को अलग करोगे तो क्या बच गया, x square plus three x plus two, क्या बच गया, x square plus three x plus two. अब इसको करो आप फैक्टराइज, तो क्या बनेगा आपका, x plus one into x plus two बनेगा। तो ये बन गया x plus one into x plus two. तो आपके पास जो सीरीज गिवन है ना वो बहुत ही सिंपल सी है ना, ज्यादा टफ नहीं है, आपको ज्यादा उसमें कुछ नहीं करना पड़ा। नहीं तो कई बार ऐसी सीरीज आती है उसमें आपको काफी कुछ करना पड़ेगा, अपनी तरफ से प्लस माइनस वन करना पड़ेगा या फैक्टराइज करने के बाद प्लस माइनस वन करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये आगे बात समझे, चलो आगे चलते हैं। एंड सो ऑन, है ना, एंड सो ऑन। कितने पदों तक लेना है अपने को, एन पदों तक। चलो अब ये बताओ, ये जो वन है ऊपर, ये क्या इन दोनों का डिफरेंस है कि नहीं है, बोलो, ये इन दोनों का डिफरेंस है कि नहीं है? X और x plus one का डिफरेंस कितना आएगा, वन आएगा। तो इस वन को लिख दिया मैंने x plus one minus x, ठीक है। यहां पर टर्म कौन कौन आ रहे हैं, x plus one आ रहा है और x plus two आ रहा है, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना है, वन। तो यहां पर भी इसको क्या लिखूंगा मैं, x plus two minus x plus one, clear. ऐसी जो अगला वाला आएगा वो क्या आ जाएगा, x plus three और x plus two आ जाएगा। चेक करें क्या, वन को अलग करोगे, वन को अलग करोगे तो क्या बचेगा, x square plus five x plus six बचेगा। तो क्या बन गया ये, x plus two into x plus three. तो उन दोनों का डिफरेंस भी कितना आ रहा है, वन आ रहा है। तो ऊपर क्या आ जाएगा, x plus three minus x x plus two, और नीचे क्या आ जाएगा, one plus x plus two into x plus three, ठीक है, एंड सो ऑन, इस तरीके से चलता जाएगा ये। चलो अब बताओ, ये तो क्या बन गया आपका, ये बन गया आपका tan inverse A minus tan inverse B. तो क्या बन जाएगा, tan inverse x plus one minus tan inverse x. Next term क्या आ जाएगा, tan inverse x plus two minus tan inverse x plus one.
सही है, एंड डॉट डॉट डॉट। अब बताओ nth term क्या आएगा, तो nth term क्या आएगा सोचो आप। फर्स्ट टर्म में यहाँ पे क्या आ रहा था, फर्स्ट टर्म में प्लस वन हो रहा था, इसमें प्लस जीरो हो रहा है। सेकंड टर्म में यहाँ प्लस टू हो रहा है, यहाँ प्लस वन हो रहा है, तो nवें टर्म में क्या होगा, समझो बात को। फर्स्ट टर्म में वन ऐड हो रहा है, सेकंड टर्म में टू ऐड हो रहा है, तो एन टर्म, nth term में क्या होगा, एन ऐड होगा, तो nth जो टर्म है वो क्या आएगा, x plus N, और यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस में tan inverse x plus n minus one. बोलो गलत तो नहीं कह रहा, सही है ना। nth term जो होगा उसमें n में जो पद है उसमें क्या आएगा, tan inverse x plus n minus tan inverse x plus n minus one. अब इसको अपन सॉल्व कर लेते हैं थोड़ा सा और, है ना। चलो बताओ क्या कैंसिल आउट हो रहा है, tan inverse x plus one से tan inverse x plus one cancel out हो गया, tan inverse x plus two से x प्लस टू हो जाएगा, एंड सो ऑन। तो जब सेकंड टर्म बच रहा है तो क्या बचेगा, सेकंड लास्ट बचेगा, ठीक है ना। तो कुल मिला के आपके पास क्या बचा इसमें, tan inverse x plus n बच गया माइनस tan inverse x, ठीक है, ये बच गया। और ये क्या था अपना, ये था आपका y। क्या निकालना है आपको बताओ, dy upon D x निकालना है, y dash. तो y dash क्या हो जाएगा बताओ, y dash आ जाएगा आपका one upon one plus x plus n का होल स्क्वायर, और x का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा चेन रूल से, माइनस यहाँ पे tan इनवर्स x का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, one upon one plus x square. अब आपको क्या करना है बताओ, अब आपको कुछ नहीं करना, x की वैल्यू जीरो रखनी है, then you will get dy upon d x. तो आप x की वैल्यू जीरो रख दो और आपके पास आंसर मिल जाएगा आपको जो भी है। तो क्या मिल रहा है बताओ जरा, y dash zero कितना आ जाएगा, ये तो आ रहा है one upon one plus n square, यहां बचेगा माइनस का वन, तो एलसीएम ले लेना, कितना आ जाएगा, माइनस का एन स्क्वायर आ गया, वन से वन कट गया और नीचे आ गया वन प्लस एन स्क्वायर। तो कौन सा ऑप्शन आ रहा है देखो, माइनस का n square upon one plus n square, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है। कर लोगे चेक आराम से। तो इस तरीके से सीरीज वाले जो क्वेश्चन है काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से कर लें आप लोग, है ना। चलो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन देखो क्या कह रहा है। सेवेंथ क्वेश्चन में ये आपसे कह रहा है x to the power y बराबर ये। तो आपको पता है जब x की पावर y, y की पावर x, मतलब वेरिएबल की पावर वेरिएबल है, तो क्या करेंगे अपन, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन का यूज करते हैं। तो क्या करोगे आप, दोनों तरफ लॉग ले लोगे, लॉग ले लो, तो log of x to the power y बराबर log of e to the power क्या हो जाएगा, two into x minus y, ठीक है। तो पावर आगे आ जाएगी, तो क्या बन गया ये y एल एन एक्स बराबर क्या कितना कितना हो गया, two into x minus y. अब मैंने क्या बोला है आपको, मान लो जब भी आपके पास ऑप्शंस में क्या देखो आप, ऑप्शंस में क्या आ रहा है, सिर्फ x ही x आ रहा है सब जगह, तो आपको क्या करना है, y को अलग कर लो बिल्कुल, जिससे कि आपको एक बार में क्या मिल जाए, dy upon D x मिल जाए। तो आप एक काम करो, पहले y को सेपरेट आउट कर लो, ठीक है। तो y को सेपरेट करने के लिए क्या करोगे आप, y ln x Equals to two x minus two y. अब टू वाई को इधर ले आओ और वाई कॉमन ले लो, तो क्या बन जाएगा बताओ, टू वाई को इधर लेके आओगे तो टू प्लस एल एन एक्स बचेगा वाई कॉमन लेने के बाद, और इधर क्या बचेगा टू एक्स। तो बस क्वेश्चन खत्म हो गया अब आपका, आसान हो गया एकदम। तो y बराबर क्या हो गया, two x upon two plus L N x. दिख रहा है आपको अच्छे से? तो देखो अब ये तो ये आ गया, अब इसमें लगा दो आप क्वोशेंट रूल, तो वाई डैश बराबर कितना हो जाएगा बताओ, ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन यानी कि टू इंटू नीचे वाला one two plus L N x minus नीचे वाले का differentiation one upon x into ऊपर वाला यानी कि टू एक्स, और नीचे क्या हो गया होल स्क्वायर। किसका हो जाएगा बताओ, two plus L N x का। तो ये तो एक्स एक्स कट गया, कितना बच गया माइनस का टू, यहाँ पे कितना है फोर, फोर माइनस टू कितना बचेगा two, two plus two L N x यानी कि टू कॉमन ले लोगे, two into one plus L N x, तो क्या बचेगा, करूं क्या सॉल्व आगे कर लोगे आराम से, है ना, बच्चों वाला काम है ये। टू टू जा फोर, फोर माइनस टू, टू बचेगा, है ना, तो two plus two L N x. लेकिन पता है दिक्कत क्या आएगी, दिक्कत ये आएगी यदि आप इसको डायरेक्ट क्या कर दो, इसको आ, आगे ले लो और फिर इसको डिफ्रेंशिएट करना शुरू कर दो, तो उसमें दिक्कत आएगी आपको। जब y अकेला रह जाएगा फिर y की वैल्यू दोबारा से पुट करनी पड़ेगी आपको, ठीक है ना। तो y को आप अलग कर लो, सबसे अच्छा तरीका है। जब भी आपको डेरिवेटिव निकालना हो तो पहले ये देखो कि ऑप्शंस क्या दे रखे हैं, ऑप्शंस नहीं दे रखे तो फिर तो आपको खुद का आईक्यू लगाना है कि क्या करूं कि सिंपल से सिंपल कैलकुलेशन हो अपनी, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसका आंसर कौन सा रहा है, two into one plus L N x upon. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठवां क्या कह रहा है, d upon d x of f x बराबर है one upon one plus x square के, तो d upon d x of f of x cube का वैल्यू क्या होगा। चलो करते हैं शुरू। सबसे पहले तो मेरे को ये बताओ आप, आपको गिवन क्या है, d upon d x of f x है ना, तो एक काम करो दोनों तरफ इंटीग्रेट कर लो, तो क्या मिल जाएगा आपको, एफ एक्स बराबर tan inverse x plus c मिल गया। अब आप एक काम करो, अब एफ एक्स क्यूब निकाल लो, तो x को रिप्लेस कर दो किससे, एक्स क्यूब से, तो एफ एक्स क्यूब बराबर क्या आ जाएगा, tan inverse x cube plus c बन जाएगा, बचेगा। अब इसका डेरिवेटिव चाहिए अपने को, तो d upon d x of किसका, एफ ऑफ एक्स क्यूब, तो क्या आ जाएगा बताओ इसका डेरिवेटिव, तो टेन इनवर्स का क्या होता है, one upon one plus x square यानी कि एक्स क्यूब का स्क्वायर कितना हो गया, एक्स की power six into chain rule से इसका डिफरेंशिएशन, तो ये कितना हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर और प्लस में कितना आ गया जीरो, तो कौन सा ऑप्शन सही है बताओ, थ्री एक्स स्क्वायर अपॉन में one plus x to the power six. चलो next ninth question, ninth question में क्या कह रहा है, ये देखो कई सारे टर्म्स आ रहे हैं जो आपस में क्या हो रहे हैं मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई में है ना। जब भी आपके पास दो से ज्यादा टर्म्स आ रहे हैं किसमें, मल्टीप्लीकेशन में, तब अपन क्या कर लेते हैं, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन का यूज कर लेते हैं, यानी कि उस पूरे का लॉग लेके सॉल्व कर लेते हैं। तो दो तरीके हैं इसको करने के, या तो आप लॉग ले लो, या एक और तरीका है जो मैं बताने जा रहा हूं आपको। आप क्या करो, देखो ध्यान से, यहाँ क्या है x plus one, यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस वन, यहाँ एक्स पावर फोर प्लस वन और यहाँ एक्स पावर एट प्लस वन। तो आप क्या करो, इसको x minus one से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो, ठीक है। तो उससे क्या हो जाएगा, ये a minus b into a plus b बन जाएगा। तो क्या हो जाएगा, ये एक्स स्क्वायर माइनस वन बन जाएगा। बात आ रही है समझ मेरी? मैंने क्या देखा, यहां पर x plus one है, यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस वन, यहाँ x power four plus one. ये आपने क्वेश्चंस किए होंगे सीक्वेंस एंड सीरीज में, ठीक है ना। तो आपने क्या करना है, x minus one से इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड कर लेना है। इससे क्या बन जाएगा, ये a minus b into a plus b की फॉर्म में आ जाएगा। तो क्या बन गया, एक्स स्क्वायर माइनस वन बन गया। फिर क्या होगा, x square minus one multiply होगा किससे, एक्स स्क्वायर प्लस वन से। तो क्या बन जाएगा बताओ, एक्स की पावर फोर माइनस वन बन जाएगा। फिर ये मल्टीप्लाई होगा किससे, एक्स की पावर फोर प्लस वन से। तो क्या बन जाएगा, एक्स की पावर एट माइनस वन। फिर ये किससे मल्टीप्लाई होगा, एक्स की पावर एट प्लस वन से। तो क्या बन जाएगा, एक्स की पावर सोलह माइनस वन। समझ में आ गई होगी बात। A plus b into a minus b क्या होता है, a square minus b square. और नीचे क्या था अपना, जिससे हमने डिवाइड किया था, एक्स माइनस वन। तो कुल मिला के ये आ चुका है कौन, y। y मान लिया इसको मैंने, है ना, चलो मत मानो। ये आ गया आपका पूरा सिंप्लीफाई हो गया, d upon d x of this. तो इसका डेरिवेटिव निकालना है अब आपको, तो कर लोगे सॉल्व आराम से। क्या करोगे बताओ, पहले ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन 16x की पावर 15 इंटू नीचे वाला माइनस नीचे वाले का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा 1 इंटू ऊपर वाला x की पावर 16 माइनस वन और नीचे वाले का होल स्क्वायर यानी कि x minus one का होल स्क्वायर। कर लोगे सॉल्व आराम से, मल्टीप्लाई कर लो, 16 x की पावर 16 माइनस 16 x की पावर 15 माइनस x की पावर 16 प्लस 1, नीचे x minus one की पावर 2, ये तो माइनस टू हो जाएगी पावर, और बाकी ये कितना बच गया चेक कर लो, x की पावर 16 है, ये भी ये भी 16 है, तो कितना बचेगा कोएफिशिएंट 15। तो आपसे क्या पूछ रहा था ये, 15 का जो 15 15 के साथ जो x की पावर है वो क्या है p, और 16 के जो साथ पावर है x की वो क्या है q। तो देखो 15 वाले के साथ क्या आ रहा है 16, और 16 के साथ क्या आ रहा है 15, तो 16 कॉमा पंद्रह यानी कि ऑप्शन नंबर 4 आएगा। सही है ना। चलें आगे नेक्स्ट, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 में देखो क्या करना है, the value of sec of this. तो सबसे पहला क्या बात होती है, जब भी अपन आईटीएफ का क्वेश्चन करते हैं तो जब भी इनवर्स फंक्शन दे रखा होगा तो पहले अपन ये चेक करेंगे उसकी रेंज क्या होती है। तो आपको पता है साइन इनवर्स जो होता है फंक्शन, उसका रेंज क्या होता है माइनस पाई बाई टू से plus pi by two. Cos inverse का रेंज क्या होता है जीरो से पाई। तो सबसे पहले अपन चेक करेंगे, सिंप्लीफाई कर लेते हैं थोड़ा सा पहले तो, तो सेक माइनस साइन तो बाहर ले ही लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, माइनस ऑफ साइन इनवर्स। अब देखो ये जो है ना साइन 50 पाई अपॉन नाइन, पहले तो उसको छोटा करो क्योंकि ये तो काफी बड़ा है अभी तो, है ना, तो इसको अपन लिख सकते हैं नौ चौक छत्तीस, नौ पंचे पैंतालीस, नौ छक्के चौवन, तो सिक्स पाई में ले लें इसको, six pi minus four pi by nine लिख लेते हैं ना। ये तो आपको आता ही है इतना तो करना।
सिक्स नाइन सिक्स फिफ्टी फोर, फिफ्टी बचेगा, सही है। चलो आगे प्लस, बाकी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा तो अपन देख लेंगे अभी, है ना। कॉस इनवर्स ऑफ कॉस, इसको क्या लिख सकते हो, कॉस ऑफ माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है, एज it is रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसको क्या लिख सकते हैं अपन, नौ तिया सत्ताईस, तो थ्री पाई प्लस करना पड़ेगा, सत्ताईस और चार, फोर पाई बाई नाइन, सही है, ये आ गया। चलो अब बताओ sine six pi minus theta क्या बनेगा, जब इवन पाई होगा तो इवन में इवन पाई में से घटाओगे आप तो कौन सा क्वाड्रेंट आएगा, फोर्थ क्वाड्रेंट, और फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन कैसा होता है, नेगेटिव, तो इसका जो माइनस साइन है वो बाहर चला जाएगा, तो माइनस माइनस क्या बन जाएगा, प्लस। तो पहली बात तो ये हो गई, इसको सिंप्लीफाई करा मैंने तो ये कितना आ रहा है, sine six pi minus four pi by nine आएगा, माइनस का sine four pi by nine, और माइनस साइन बाहर जाके क्या हो जाएगा, प्लस, तो क्या बचेगा आपका sine inverse of sine four pi by nine. अब ये चेक करना पड़ेगा ये एंगल है कि नहीं है अभी, है ना, किसमें, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू की रेंज में। चलो यहाँ जाओ, यहाँ क्या आ रहा है, ये ये आ रहा है three pi plus four pi by nine, यानी कि cos of odd pi plus theta. तो ऑड पाई प्लस थीटा क्या होगा बताओ, ऑड पाई प्लस कर रहे हैं अपन, तो एक काम करें इसको अपन, इसको लिख सकते हैं अपन फोर फोर पाई, फोर पाई करने से क्या हो जाएगा, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस में से क्या घटा दूं कि थर्टी बना जाए, फाइव घटा दूं, चलो तो यहाँ पे इसको फाइव बना दिया, ठीक है, और ये हो गया माइनस, दोबारा लिख दूं इसको मैं, है ना, सही रहेगा, इजी हो जाएगा थोड़ा सा, क्योंकि four pi minus five pi by nine, four pi minus even pi में से घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, फोर्थ क्वाड्रेंट, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस कैसा होता है, पॉजिटिव, तो आपको ज्यादा समझने की समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना। तो कॉस ऑफ फोर पाई, नाइन फोर जा thirty six, thirty six minus five कितना हो गया, थर्टी वन, तो ये सही है ना। तो cos of even pi minus theta क्या होता है, कॉस थीटा होता है, तो cos inverse of cos five pi by nine, ठीक है ना, ये आ गया। अब देखो फाइव पाई बाई नाइन क्या जीरो से पाई के बीच में आता है, बिल्कुल आता है, न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर बड़ा है, है ना, तो ये कितना हो गया, पाई से छोटा है, ये पाई बाई टू से छोटा है कि नहीं है चेक करो, फोर पॉइंट फाइव होता है नाइन का हाफ, इसका मतलब ये भी छोटा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका मतलब इसकी वैल्यू तो क्या आ गई फोर पाई बाई नाइन, और ये इसकी वैल्यू क्या आ गई फाइव पाई बाई नाइन, दोनों को ऐड कर लो, कितना आ गया बताओ, पाई आ गया, तो सेक पाई कितना होता है माइनस वन, तो option number four is correct, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर टेन। चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर इलेवन के लिए। तो क्या लिखा हुआ है, sec square tan inverse two plus cosec square cot inverse three, इसका वैल्यू पूछ रहा है कितना होगा। तो एक काम करो आप इसको पहले अल है ना, जब भी इनवर्स आईटीएफ का क्वेश्चन है तो आप अंदर वाले को कुछ मान लो, इसको अल्फा मान लो और इसको बीटा मान लो, तो क्या बन जाएगा ये sec square alpha plus cosec square beta, इसको लिख दो आप one plus tan square alpha, इसको लिख दो one plus cot square beta, ठीक है। अब बस हो गया वन और वन तो कितना हो गया टू, टेन स्क्वायर अल्फा को मतलब क्या हो गया टेन अल्फा का होल स्क्वायर, और ये क्या हो गया कॉट बीटा का whole square. इसको माना था आपने अल्फा, तो टेन अल्फा की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू, इसको माना था बीटा, तो कॉट बीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी थ्री, तो इसकी वैल्यू टू, टू का स्क्वायर, इसकी वैल्यू थ्री, तो थ्री का स्क्वायर, तो कुल मिला के इसका क्या बन गया आंसर अपना, ये आ जाएगा nine plus four thirteen, thirteen plus two fifteen. आ रही बात समझ में? तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, थर्ड। समझ में आई बात नहीं आई? जब हम इसको ऐसे मानते ना अल्फा, तो टेन इनवर्स टू को आपने अल्फा माना, तो टेन अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, टू आ जाएगी ना। देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कहना चाह रहा है आपसे, दी वैल्यू ऑफ this, इसकी वैल्यू निकालनी है आपको। तो एक काम करें, इसको मान लो आप अल्फा, इसको मान लो आप बीटा। जब भी क्वेश्चन आए ना इनवर्स फंक्शन का, तो आप सबसे पहले अल्फा बीटा मान लो इनको, उससे क्या होगा क्वेश्चन थोड़ा ईजी हो जाता है सॉल्व करने में, ठीक है। और कन्वर्ट कर लो इसको किसमें, टेन इनवर्स में। तो यहां से क्या आ जाएगा, कॉस अल्फा की तो वैल्यू आ जाएगी root two upon root three comma cos beta की वैल्यू आ जाएगी root six plus one upon two root three, सही है। कॉस अल्फा कितना है, root two upon root three, तो यहां से टेन अल्फा कितना हो जाएगा बताओ, ये तो आप कर लोगे ट्रायंगल बना के, ये बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज है, तो वो क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो क्या हो जाएगा वन अपॉन रूट टू, निकाल लोगे, ये काम कर लोगे आप आराम से। अच्छा यहाँ पे क्या है, ये कॉस बीटा, तो टेन बीटा कितना हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो बेस तो अपने पास है ही कितना रूट सिक्स प्लस वन, बस ये बताओ मेरे को परपेंडिकुलर कितना आएगा, तो क्या करना पड़ेगा, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, दो दूनी चार तिया बारह, माइनस बेस का स्क्वायर यानी कि इसका स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा minus six minus one minus का टू रूट सिक्स, तो ये कितना आ रहा है चेक करो जरा जल्दी से, five minus two root six आ रहा है, कितना आ रहा है five minus two root six, तो five minus two root six तो आप पता है क्या लिख सकते हो, root three minus root two का होल स्क्वायर। ये चीज आपको इतना पता होना चाहिए, आना चाहिए ना कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है किसका, root three minus root two का। गलती क्या हो सकती है, गलती ये हो सकती है कि इसको आप लिख दो गलती से root two minus root three का होल स्क्वायर है ना, तो दिक्कत कोई नहीं है, बट अपने को क्या होता है ना, जब भी ऐसे लिखा हो तो आप बड़े में छोटा घटाओगे, क्या करोगे बड़े में छोटा, तो क्या आएगा root three minus root two, ये भी सही है। तो बस कुछ नहीं करना, अब अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई अपनी tan inverse one upon root two minus ये वैल्यू कितनी आ गई tan inverse root three minus root two upon root six plus one, सही है। अब ध्यान से देखो ये क्या बन गया, tan inverse root three minus root two upon one plus root six को क्या लिख लोगे आप, root three into root two, तो क्या बन जाएगा ये tan inverse A minus tan inverse B, लेकिन बाहर कैसा साइन है माइनस का, तो ये क्या हो जाएगा प्लस का, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा tan inverse one upon root two लिखा हुआ है, तो इसको क्या लिख सकते हो आप cot inverse रूट टू। अब cot inverse root two plus tan inverse root two क्या बन जाएगा बताओ, tan inverse x plus cot inverse x क्या होता है, पाई बाई टू, तो ये तो हो गया आपका pi by two minus tan inverse root three कितना हो जाएगा, पाई बाई थ्री, तो ये पाई बाई थ्री हो गया। कितना आंसर आ गया बताओ, पाई बाई सिक्स। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना आएगा अपना, पाई बाई सिक्स, यानी कि फोर्थ ऑप्शन। ठीक है, हाँ भाई देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है question, if GIF of cot inverse x plus GIF of cos inverse x बराबर है जीरो, तो आपसे पूछ रहा है कि बताओ complete set of values of x क्या रहा होगा। तो एक काम करें पहले तो अपन, सबसे पहली बात तो दोनों जीआईएफ का सम कितना आ रहा है अपना, दोनों जीआईएफ का सम है जीरो। तो आपको ये पता होना चाहिए कॉस इनवर्स एक्स और कॉट इनवर्स एक्स दोनों की जो रेंज होती है वो क्या होती है, जीरो से पाई होती है। तो रेंज यदि जीरो से पाई होती है तो इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, जीरो, और इसकी भी मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, जीरो। तो इसका मतलब ये हो गया कि कॉट इनवर्स एक्स और कॉस इनवर्स एक्स दोनों को जीरो होना पड़ेगा, तभी दोनों का सम जीरो आएगा। तो अब मैं यहां से क्या कह सकता हूं कि कॉस इनवर्स एक्स का जीआईएफ जीरो होने का मतलब ये जो वैल्यू है कॉस इनवर्स एक्स की वो वन से छोटी होनी चाहिए, तो जीरो और जीरो के बराबर, जीरो से बड़ी या जीरो के बराबर हो सकती है। तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी यहां से बताओ जरा मेरे को, एक्स की वैल्यू आ जाएगी कॉस वन से छोटी और कॉस जीरो से बड़ी, कॉस वन से बड़ी और कॉस जीरो से छोटी या उसके इक्वल। क्यों? क्योंकि कॉस कैसा फंक्शन है, कॉस इनवर्स होता है अपना डिक्रीजिंग फंक्शन, तो इसलिए कॉस वन से कॉस जीरो के बीच में होगा एक्स, तो कॉस वन तो कॉस वन ही रहेगा, बट कॉस जीरो की वैल्यू कितनी हो जाएगी बताओ, वन हो जाएगी। तो यहाँ से जो एक्स का रेंज आ रहा है वो आ रहा है कॉस वन से वन। बात क्लियर हो गई। चलते हैं आगे कॉट इनवर्स एक्स की तरफ। अब बताओ कॉट इनवर्स ऐसी कॉट इनवर्स एक्स भी क्या होना चाहिए अपना, वन से जीरो के बीच में होना चाहिए, ठीक है। कॉट इनवर्स एक्स की रेंज क्या होती है अपनी, जीरो से पाई होती है ओपन इंटरवल में। तो क्या हो जाएगा यहां से देखो, एक्स हो जाएगा अपना कॉट वन से कॉट जीरो, और कॉट जीरो की वैल्यू क्या होगी, इनफाइनाइट। तो यहां से एक्स क्या आ रहा है अपना, कॉट वन से इनफाइनाइट, कॉट भी कैसा है, डिक्रीजिंग फंक्शन है ना, तो कॉट वन से इनफाइनाइट। अब यहां से आ रहा है कॉट वन से इनफाइनाइट और यहाँ पे आ रहा है एक्स क्या, कॉस वन से इनफाइनाइट, कॉस वन से वन। तो बताओ जरा मेरे को क्या रेंज हो जाएगी, ये तो समझ में आ रही है बात कि वन से छोटी लेनी है, लेकिन अब ये बताओ मेरे को कॉस वन बड़ा होता है या कॉट वन, ये आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो कॉट वन का मतलब कितना हो गया, कॉट वन का मतलब हो गया कॉट 57 डिग्री और कॉस 57 डिग्री। तो बताओ जरा सोच के कौन बड़ा होगा। तो आप एक बात छोटी सी बताओ, कॉस 60 डिग्री कितना होता है वन बाई टू, और कॉट 60 कितना होता वन बाई रूट थ्री। तो इन दोनों में से कौन बड़ा है कौन छोटा है, ऑब्वियसली टू बड़ा होता है रूट थ्री से, इसका मतलब ये नंबर छोटा है और ये नंबर बड़ा है। तो इसका मतलब क्या हो गया, अपने पास जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, इसका तो आ गया, समझा दूंगा थोड़ा सा और। ये देखो, ये तो हो गया तुम्हारा कॉट वन से इनफाइनाइट इधर, और कॉस वन क्या है अपना, छोटा है किससे, कॉट वन से, तो कॉस वन यहाँ पर आ जाएगा, कॉस वन से वन, तो दोनों में कॉमन पार्ट कौन सा आ गया, ये वाला आ गया, तो आंसर क्या आ जाएगा कॉट वन से वन। तो वन किसमें है, क्लोज इंटरवल में, वन पर क्या है, क्लोज इंटरवल आएगा क्योंकि इक्वल टू का साइन आ रहा है, तो आंसर क्या आएगा अपना कॉट वन से वन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट होगा बच्चों, ये आपको थोड़ा समझ में आना चाहिए, ठीक है। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है, एफ एक्स अपने को गिवन है और f of sine inverse of sine eight की वैल्यू अल्फा दे रखी है, और पूछ रहा है बताओ f of tan inverse of tan eight की वैल्यू क्या रही होगी। तो ये वैल्यू अपने को निकालनी है, चलो निकालते हैं। सबसे पहला काम f of sine inverse sine eight, ये अपने को दे रखा है अल्फा, ठीक है। तो थोड़ा सिंप्लीफाई कर लिया जाए, sine inverse of sine x क्या होता है, एक्स होता है, बट उसके लिए कंडीशन क्या है कि x must lie between minus pi by two से प्लस पाई बाई टू। तो फिलहाल तो यहाँ पे कितना है, एट रेडियन है, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं थोड़ा सा। तो बताओ मेरे को जरा, sine inverse of sine x के लिए आपने क्या पढ़ा हुआ है, याद है आपको? Sine inverse of sine inverse of sine x का ग्राफ है ना, समझा दूं मैं अच्छे से आपको, जिससे कि आपको अगली बार जब क्वेश्चन करो तो दिक्कत नहीं आए, ठीक है। देखो यहाँ पर कितना है, एट रेडियन है, तो ये किसमें आएगा बताओ, zero pi two pi, two pi का मतलब कितना हो गया सिक्स पॉइंट टू एट। अभी कितना जाना है अपने को, एट तक, तो थ्री पाई का मतलब कितना हो जाएगा, नाइन पॉइंट समथिंग है ना, चौथी बयालीस यानी कि नाइन पॉइंट फोर टू हो जाएगा, तो नाइन पॉइंट फोर टू से पहले होगा, यहाँ पर होगा एट। तो किस ब्रांच पे आ रहा है वो, इस ब्रांच पे आ रहा है, और इस ब्रांच की इक्वेशन क्या बनेगी बताओ, इस ब्रांच की इक्वेशन बन जाएगी, स्लोप कैसा है इसका नेगेटिव, तो minus x plus three pi, क्या बन जाएगी इसकी equation, sine inverse of sine x में इसकी इक्वेशन बनेगी minus x plus three pi. तो minus x plus three pi, समझ गए ना कैसे बनाया मैंने, थ्री पाई से पास हो रहा है और स्लोप क्या है इसका माइनस वन। तो बताओ क्या लिख सकते हैं इसको, f of minus x, minus x बोले तो minus eight, minus eight plus three pi बराबर अल्फा, ये आ गया। यानी कि अपने को ये समझा गया f of three pi minus eight की जो वैल्यू है वो अल्फा है। अब चलते हैं आगे, अब इधर आ जाओ, दूसरा दूसरा कौन है अब, f of tan inverse of tan eight, इसको भी निकालो। तो इसके लिए मैं ग्राफ बनाता हूँ छोटा सा। तो tan inverse of tan x का ग्राफ क्या होता है, ये होता है, ये क्या है अपना पाई बाई टू, ये क्या आएगा पाई, ये क्या हो जाएगा टू पाई, और नेक्स्ट क्या हो जाएगा अगला थ्री पाई। दिख रहा है सबको, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या हो जाएगा थ्री पाई। तो चलो दोबारा कर लेते हैं थोड़ा सा और, चलो आ जाओ।
अब दिख रहा है, तो ये tan inverse of tan x का ग्राफ है, ठीक है, tan inverse of tan x y बराबर, तो ये क्या है अपना पाई, ये जीरो, ये टू पाई और ये थ्री पाई। तो इसका अगर इसकी इक्वेशन क्या बनेगी बताओ, थ्री पाई के लिए इसकी इक्वेशन बन जाएगी आपकी y बराबर x minus three pi. Slope क्या है प्लस वन, कहाँ से पास हो रहा है थ्री पाई से, तो x माइनस थ्री पाई। तो इसका आंसर क्या आएगा, ये आ जाएगा f of eight minus three pi. ये अपने को चाहिए कितना आएगा, ठीक है। तो ये बताओ मेरे को आप छोटे से बात कि f of minus eight plus three pi था यहाँ पर, तो इसकी वैल्यू क्या थी अल्फा, तो f of eight minus three pi की वैल्यू क्या आएगी, ये अपने को पूछ रहा है वो। चलो तो कर देंगे, करें शुरू। ये बात समझ में आ गई, इसको मैं रब कर दूं, चलो इसको रब कर दूं, आ जाओ। तो अपने पास जो वैल्यू है एफ ऑफ किसकी पूछ रहा है बताओ, एट माइनस थ्री पाई की, तो क्या हो जाएगा eight minus three pi whole to the power eleven plus eight minus three pi whole to the power nine minus eight minus three pi whole to the power seven plus eight minus three pi whole to the power three plus one, ठीक है ना। एट माइनस थ्री पाई की वैल्यू पूछ रहा है, तो ये आगे समझो सबको। अब मैंने इसकी वैल्यू निकालनी है, तो क्या करना है मेरे को, ये जो मेरे को फाइंड करना है इसको मैं कन्वर्ट करने जा रहा हूँ जो भी मैंने फाइंड किया था। क्या फाइंड किया था मैंने कि f of minus eight plus three pi की जो वैल्यू है वो क्या है अल्फा। तो इसको आप क्या कर लो, बस माइनस साइन कॉमन ले लो इन सब में से। तो माइनस साइन कॉमन लोगे तो क्या होगा, देखो ऑड पावर है सबकी, तो ऑड पावर है तो माइनस साइन बाहर आ जाएगा सबका। तो सब में से मैंने माइनस साइन कॉमन ले लिया, ठीक है। तो माइनस साइन कॉमन लेती क्या हो जाएगा बताओ, यहाँ तो बन जाएगा three pi minus eight whole to the power eleven, यहाँ माइनस आ जाएगा तो ये प्लस हो गया दोबारा से, क्या बन जाएगा three pi minus eight whole to the power nine, minus sign common ले लिया मैंने समय से, ठीक है, पहले इसमें से कॉमन लिया और उसके बाद पूरे में से कॉमन ले लिया, three pi minus eight to the power seven plus three pi minus eight whole to the power three, और ये क्या हो जाएगा माइनस का वन। तो ये आ गया माइनस साइन बाहर कॉमन। अब ये क्या चल रहा है बताओ, ये चल रहा है आपका f of eight minus three pi का वैल्यू, ठीक है। अब देखो ये जो आया है आपके पास, अब आप ध्यान से देखो यहाँ पे क्या आ रहा है थ्री पाई माइनस एट, तो जहां जहां पहले एट माइनस थ्री पाई आ रहा था वहां पे क्या आ गया थ्री पाई माइनस एट, और थ्री पाई माइनस एट की जो वैल्यू है, थ्री पाई माइनस एट की जो वैल्यू है ये वाली, ये क्या है अल्फा। तो ये बताओ मेरे को आप, ये बताओ मेरे को आप कि थ्री पाई माइनस एट की जो वैल्यू है वो क्या दे रखी है आपको, अल्फा दे रखी है। तो ये बताओ ये प्लस ये माइनस ये प्लस ये, और प्लस कर दूं मैं अपनी तरफ से वन और सब्ट्रैक्ट कर दूं वन, तो प्लस वन भी, तो इन सब की वैल्यू मिला के क्या बन जाएगी अल्फा। तो ये तो क्या हो गया आपका अल्फा, सही है। और बाकी लास्ट में क्या रह गया माइनस का टू, तो साइन चेंज हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का अल्फा और प्लस का टू। तो अपने वाले जो f of eight minus three pi की वैल्यू चाहिए वो क्या आ जाएगी, टू माइनस अल्फा। तो अपना ऑप्शन कौन सा सही होगा, फोर्थ। लेकिन अब ध्यान से सुनो मेरी बात, अब इतना मैंने आपको समझाने के लिए करा ये सारा काम, बट आपको यदि क्वेश्चन का थोड़ा सा भी आइडिया है और मैंने ये जो समझाया था ये चीज तो अपने कितने में कर लिया था मुश्किल से बीस सेकंड में, तो ये जो काम करा था अपन ने, इसके बाद आपको ये क्वेश्चन का आंसर खुद ही सोच लेना चाहिए था। कैसे, ये जो फंक्शन है ये क्या है, इसको आप मान लो थोड़ी देर के लिए टी, तो ये क्या हो जाएगा, एफ टी की वैल्यू, इसको मैंने मान लिया क्या टी, सही है ना, इस पूरे को मान लिया टी, तो एफ टी की वैल्यू क्या है अल्फा, और मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं एफ ऑफ माइनस टी, तो एफ ऑफ माइनस टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, आप एक्स की जगह रिप्लेस कर दो माइनस एक्स या माइनस टी रिप्लेस कर दो, तो वो जो वैल्यू है वो क्या आ जाएगी टू माइनस अल्फा आ जाएगी, है ना। तो ये काम तुरंत हो सकता है, लेकिन मैंने समझाने के लिए आपको पूरा लिख के दिखाया है, ठीक है। तो आप इसको टी मान लोगे तो ईजी रहेगा थोड़ा सा। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है, the complete solution of the inequality this, इस इनइक्वलिटी का कंप्लीट सॉल्यूशन निकालना है आपको। तो देखो करते हैं शुरू। सबसे पहले बात, जब भी आपके सामने क्या आती है लॉगरिथमिक इनइक्वलिटी, तो लॉगरिथमिक इनइक्वलिटी का सबसे पहला काम क्या होता है, बेस देखो आप, बेस यदि वेरिएबल है तो, तो फिर केस बनाते हैं अपन, और वेरिएबल नहीं है कांस्टेंट है तो ये देखा जाता है कि बेस वन से छोटा है या वन से बड़ा है। बेस यदि वन से बड़ा होगा तो इनइक्वलिटी का साइन चेंज नहीं होगा, और बेस यदि यहाँ पर वन से छोटा है तो साइन ऑफ इनइक्वलिटी चेंज होगा, रिवर्स हो जाएगा। तो क्या बन जाएगा अपने पास, sine inverse x less than हो जाएगा कॉस इनवर्स एक्स से। बोलो क्यों, क्योंकि बेस क्या है वन से छोटा। अब sine inverse x cos inverse x से छोटा है, और दोनों के दोनों कैसे होने चाहिए बताओ, पॉजिटिव होने चाहिए, क्योंकि दोनों किसके अंदर आ रहे थे, लॉग के अंदर आ रहे थे। तो आप इनइक्वलिटी को जब भी सॉल्व करें तो जब भी लॉग के अंदर दे रखा है तो आप उसमें पहले ही केस में ही सॉल्व कर लें कि ग्रेटर देन जीरो भी हमको रखना है साथ के साथ। तो दोनों का ग्राफ बना लूं मैं फटाफट से, समझ में आ जाएगा आपको। बताओ ये तो किसका हो गया साइन इनवर्स एक्स, ये किसका हो गया कॉस इनवर्स एक्स। तो एक बात बताओ छोटी सी मेरे को, sine inverse x cos inverse x से छोटा होना चाहिए, और इसमें लेना क्या है जीरो से बड़ा, यानी कि ऊपर की बात हो रही है सिर्फ, ठीक है। दोनों क्या आने चाहिए, जीरो से बड़े होने चाहिए, यानी कि ऊपर होना चाहिए जीरो से। तो बताओ क्या आंसर आ जाएगा, वो पोर्शन जिसमें sine inverse x cos inverse x छोटा है, तो ये वाला पोर्शन आ गया, sine inverse x cos inverse x से छोटा है, तो ये वाला आ गया। तो ये वैल्यू कितनी होगी यहाँ पे जीरो, और यहाँ पे एक्स क्या रहा होगा, कितना आ गया वन बाई रूट टू, बिल्कुल वन बाई रूट टू। तो one by root two open interval आएगा, लेकिन ध्यान रखना है ना, तो जीरो से one upon root two answer आ गया इसका, ऑप्शन नंबर थ्री सही है। दोनों ओपन इंटरवल रहेंगे क्योंकि इनइक्वलिटी में कहीं भी इक्वल टू का साइन नहीं है, ठीक है। आ गया आपको समझे एक बार में। चलो क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है, if tan inverse of this, tan inverse of this equal to 4 degree then x की वैल्यू क्या होगी। सिंपल है, आप क्या करो इसमें, जब भी ऐसा क्वेश्चन देखें ना तो सब्स्टिट्यूशन का यूज कर लो आप, x की जगह रख दो आप इसमें tan theta, तो बताओ क्या हो जाएगा, 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा क्या बन जाएगा, sec square theta, sec square theta का अंडर रूट कितना आ जाएगा, टेन थीटा, तो tan theta minus one upon में टेन थीटा आ गया ये, ठीक है। टेन इनवर्स सॉल्व कर लो इसको, क्या बन गया ये, 1 माइनस कॉस अपॉन साइन, तो ऐसा क्वेश्चन पहले भी कराया था अभी, 1 माइनस कॉस अपॉन साइन क्या बन जाएगा ये, 2 sine square theta by 2, और नीचे हाफ एंगल फॉर्मूला से 2 sine theta by 2 cos theta by 2, दोनों में साइन साइन कट जाएगा तो क्या बचेगा, कॉस अपॉन साइन यानी कि कॉट। समझ गया बात को, सॉरी कॉट क्यों, ऊपर साइन बचेगा नीचे कॉस, तो ये टेन थीटा बाई 2 होता है एक्चुअल में, याद आ गया, ये क्या होता है tan theta by 2 tan inverse, सही है। तो टेन थीटा बाई 2 बन जाएगा, टेन थीटा बाई 2 बन गया तो क्या आ गया अपना theta by 2, theta by 2 बराबर 4 डिग्री, तो थीटा बोले तो टेन इनवर्स एक्स बराबर 8 डिग्री, एक्स बराबर कितना आ जाएगा टेन एट डिग्री। तो कुछ नहीं किया, एक्स की जगह टेन थीटा रिप्लेस किया और वहां से अपने को कन्वर्ट हो गया किसमें, ये टेन थीटा बाई 2 में, बड़ा ही आसानी से ना। ये ये आपको ध्यान रखना है कि 1 माइनस कॉस अपॉन साइन क्या होता है टेन थीटा बाई 2, बाकी नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं है। 1 माइनस कॉस थीटा क्या होता है 2 sine square theta by 2, इसका हाफ एंगल फॉर्मूला लगा दो, दोनों में साइन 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 कट जाएगा, 2 से 2 कट जाएगा, साइन अपॉन कॉस क्या बन जाएगा टेन। सॉल्व कर लोगे आप आराम से। चलो next question number 17, if sine inverse x plus cos inverse x का दोनों का मॉडुलस का सम कितना है pi by 2, then x belongs to क्या होगा। ओके, तो सबसे पहली बात क्या करेंगे बताओ, कॉस इनवर्स एक्स का mod plus sine inverse x का मॉड पाई बाई 2 है, सोचो क्या करोगे, ठीक है। कॉस इनवर्स एक्स की रेंज क्या होती है 0 से पाई, साइन इनवर्स एक्स की क्या होती है माइनस पाई बाई 2 से प्लस पाई बाई 2। तो ये बताओ जब मॉड इस कॉस इनवर्स की रेंज ही 0 से पाई होती है तो मॉड लगाने की जरूरत ही नहीं है, कैसा खुलेगा मॉड पॉजिटिव, तो क्या हो जाएगा आपके पास mod of sine inverse x बराबर आ जाएगा पाई बाई 2 माइनस हो जाएगा वहां जाके कौन कॉस इनवर्स एक्स, तो ये क्या बन गया आपका साइन इनवर्स एक्स बन गया, कौन साइन इनवर्स एक्स का मॉड बराबर साइन इनवर्स एक्स। अब बताओ इसको पॉजिटिव खोलना है साइन इनवर्स एक्स को, तो क्या आंसर आ जाएगा मेरा 0 से 1 आ जाएगा, सही है। तो एक्स की सही है ना, पॉजिटिव तभी तो होगा, तो क्या आ गया एक्स की वैल्यू 0 से 1 आ गई, क्योंकि ये क्या होना चाहिए 0 से पाई बाई 2 होना चाहिए ना, इसलिए तो क्या आ जाएगा 0 से 1 आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही है इसका मतलब ऑप्शन नंबर थर्ड सही है। नहीं समझे बात को, समझ गए? देखो ध्यान से सुनो, mod of sine inverse x sine inverse x के इक्वल है, इसका मतलब साइन इनवर्स एक्स कैसा खोलना चाहिए पॉजिटिव साइन के साथ, तो क्या आ जाएगा यहां से, ये आ गया आपका साइन इनवर्स एक्स कैसा होना चाहिए, greater than equal to zero, तो साइन एक्स, एक्स क्या आ जाएगा greater than equal to sine zero, यानी कि जीरो से पाई बाई टू, जीरो से वन। चलते हैं आगे नेक्स्ट। हाँ भाई देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन क्या कह रहा है, if a b and c be positive real numbers and theta equal to ये अपने को दे रखा है, तो क्या करें। सबसे पहली बात तो आपको ये समझ में तो आई रही है क्या कि tan inverse of x plus tan inverse y plus tan inverse z का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, tan inverse x plus y plus z minus x into y into z upon में one plus x y plus y z plus z x, ठीक है। तो अब पहली बात तो ये आती है कि ये काफी अपने आप में बड़ा है, तो एक काम करते हैं छोटा सा, देखो ध्यान से आप, मैंने क्या किया, इसको लिख लिया, इसको ए से मल्टीप्लाई कर दिया ऊपर नीचे, इसको मैंने बी से मल्टीप्लाई कर दिया ऊपर नीचे, और इसको मैंने सी से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, आपके पास ये कंप्लीट सेम बन गया, कौन कौन, a plus b plus c upon a b c, a plus b plus c upon a b c और a plus b plus c upon a b c. और आपने क्या किया, इसको a plus b plus c upon a b c को मैंने मान लिया अल्फा, या अल्फा का स्क्वायर मान लेते हैं, ठीक है, अल्फा स्क्वायर। अब देखो ध्यान से क्या होने वाला है, आपके पास जो थीटा है वो क्या बन चुका है, बहुत ही क्यूट सा फॉर्म बन चुका है। टेन इनवर्स ए स्क्वायर का अंडर रूट क्या हो गया, ए अल्फा आ जाएगा plus tan inverse b alpha plus tan inverse c alpha, ये आ जाएगा। तो आपके पास जो फॉर्मेट था वो बहुत ही क्यूट फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। अब दूसरी बात, अब मेरे को ये पता है कि tan inverse x plus tan inverse y का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, tan inverse x plus y upon one minus x y. लेकिन उसमें भी कंडीशन होती है क्या कि यदि x और y दोनों पॉजिटिव हैं और एक्स वाई का जो प्रोडक्ट है वो लेस देन वन है तो, तो क्या होता है, सीधे लगा देते हैं अपन tan inverse x plus y, tan inverse x plus tan inverse y बराबर tan inverse x plus y upon one minus x y. लेकिन ये x इंटू वाई यदि ग्रेटर देन वन होता है तो उस केस में अपन क्या करते हैं, पाई उसमें ऐड कर देते हैं। तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, आप तो क्या सिंपली इसको सॉल्व कर लो और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ क्या करना है, ठीक है। तो सिंपली अपन ने इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं ना, तो tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z क्या होता है, tan inverse x plus y plus z minus x y z, यानी कि A B C into alpha का क्यूब बन जाएगा। और नीचे क्या आ गया, one plus a alpha b alpha c alpha, ठीक है। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लो, क्या बन जाएगा, थीटा बराबर टेन इनवर्स अल्फा तो कॉमन आ गया, तो क्या बचेगा बोलो, a plus b plus c into alpha minus A B C into alpha cube, और नीचे क्या हो जाएगा, one plus A B C into alpha का क्यूब, सही है, ये आ गया। और देखो नेक्स्ट, इसके बाद दूसरी बात ये आ गया। अब आप क्या करो, अल्फा की वैल्यू अब जो अपने ली, ली थी, लेट करी थी, उसको पुट कर दो। तो अल्फा की वैल्यू क्या होगी, under the root of A plus B plus C upon A B C, तो यहाँ रख दो। तो क्या होने वाला है देखो, थीटा बराबर टेन इनवर्स। अब आप समझना ध्यान से, है ना, मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूं, समझना ध्यान से। अल्फा की जो वैल्यू वो क्या है, अंडर रूट में आएगी ये, तो A plus B plus C पहले से है और एक अंडर रूट में और आएगा, तो क्या बन जाएगा ये A plus B plus C की पावर कितनी होगी बोलो, थ्री बाई टू, और नीचे ए बी सी की पावर कितनी आ जाएगी इसकी हाफ, यानी कि ए बी सी की पावर आ गई हाफ, यानी कि अंडर रूट माइनस, यहां आ जाओ, यहाँ ए बी सी पहले से ऑलरेडी एक ऊपर है, और अल्फा क्यूब, अल्फा क्यूब का मतलब क्या हो गया, इसकी पावर थ्री बाई टू, समझ गए ना, इसकी पावर थ्री बाई टू, यानी क्या आ गया A plus B plus C की पावर थ्री बाई टू, और नीचे क्या आ जाएगा बताओ, under root A B C, under root नहीं आएगा है ना, पावर थ्री बाई टू आएगी, पावर थ्री बाई टू, समझ में आ रही बात। और नीचे जो भी है वो सेम, नीचे वाले को मैंने कुछ नहीं किया, छेड़ा ही नहीं, ठीक है। ऐसा क्यों किया समझ में आ जाएगा आपको। अब देखो नीचे पावर कितनी है थ्री बाई टू, ऊपर क्या है एबीसी, तो एबीसी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या बचेगी पावर वन बाई टू बचेगी। अब ये दोनों क्या है सेम सेम हो गए, तो ये इससे क्या हो जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा। ये आप खुद से करके देखें आराम से, है ना, स्पेस कम होने की वजह से मैं नहीं कर पा रहा, बट आप करके देखेंगे उसको, है ना। तो ये क्या हो गया कैंसिल आउट हो गया, तो ये क्या आ गया थीटा बराबर टेन इनवर्स जीरो आ गया। लेकिन टेन इनवर्स जीरो आने का मतलब ये नहीं कि जीरो आ गया इसका आंसर, है ना। अब समझो बात को, यहाँ पे क्या था ए बी सी, क्या लिखा हुआ है A B C are positive real numbers. एक काम करो, ये चीज समझ में आ चुकी है आपको सारी, ये चीज समझ में आ चुकी है, तो इसको मैं हटा दूं यहाँ से थोड़ी देर, ठीक है। अब आ जाओ, तो ए बी सी क्या है पॉजिटिव रियल नंबर्स। अब आप देखो टेन इनवर्स की रेंज क्या होती है, माइनस पाई बाई टू से plus pi by two open interval में। तो ये बताओ मेरे को आप, यदि टेन इनवर्स की रेंज होती है माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू, और यहाँ पर एबीसी रियल नंबर्स हैं, तो ये जीरो तो नहीं होगा, है ना, क्योंकि tan inverse ABC real numbers हैं, तो इसकी वैल्यू जीरो तो नहीं होगी, और इसकी वैल्यू जीरो नहीं होगी, इसका मतलब जीरो के अलावा कुछ और होगी। तो इन तीनों का सम करने के बाद जो मैंने लगाया उसकी वैल्यू क्या आ रही है जीरो आ रही है, तो इसका मतलब क्या रहा होगा अपना, ये tan inverse of tan pi रहा होगा, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में। तो थीटा की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी इसमें पाई आएगी, है ना, इसीलिए इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है थर्ड, ठीक है। ये कंफ्यूजन है तो ये आप ध्यान रखें, है ना, गलती नहीं करें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड नाइनटीन क्या कह रहा है, देखो बड़ा ही क्यूट सा क्वेश्चन है। सबसे पहली बात तो क्या करनी है अपने को, sine inverse of sine x वाला फंडा यूज करना है। तो sine inverse sine inverse of sine x के लिए आपको पता है क्या करते हैं अपन सबसे पहले, यदि ये एंगल जीरो से माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में नहीं आ रहा, तो अपन क्या है sine inverse of sine x का ग्राफ बना ले सक, बना सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, दो मिनट का काम होता है। ये जीरो, ये पाई, ये टू पाई, तो ये तो क्या आ जाएगा y equal to minus x plus pi, और ये हो जाएगा y equal to x minus two pi.
ठीक है, तो ये फंडा होता है sine inverse of sine x का, क्या कि जो इवन पाई है उसके लिए तो क्या होता है x minus even pi, और इसके लिए क्या होता है minus x plus odd pi. ये भूल भी जाते हैं तो आप एक मिनट में चेक कर सकते हो ना कि क्या था। अब आ जाओ हंड्रेड पर। अब जो हंड्रेड है उसको लेके जाना है माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में, तो बताओ किससे मल्टीप्लाई कर दिया जाए, कहां पर चला जाए। तो पाई, पाई का मतलब होता है थ्री पॉइंट वन फोर, तो कहां जाना है अपने को हंड्रेड पर, तो इसका मतलब हंड्रेड करने के लिए इसको थर्टी से मल्टीप्लाई करो पहले आप। तो देखना जरा कितना हो रहा है, थर्टी पाई का मतलब हो गया तीन चौक बारह, तीन और एक चार, तीन तीन नौ, तो नाइन्टी फोर पॉइंट टू आ गया। चलो थोड़ा सा और कम है तो ऐसा करो थ्री टू जा six, six point two eight add करेंगे तो हंड्रेड आ गया, सही है। तो आप एक काम करो थर्टी टू पाई ले लो, तो कितना आ जाएगा ये हंड्रेड पॉइंट टू एट यानी कि फोर एट, ये आ गया है ना, हंड्रेड के पास चले गए अपन। तो आपका इसका मतलब हो गया कि आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो किसमें, क्योंकि point four eight, thirty two minus hundred या हंड्रेड माइनस थर्टी टू करते हो आप, तो कितना आ जाएगा पॉइंट फोर एट का डिफरेंस है, which is in between minus pi by two से प्लस पाई बाई टू। तो इसका मतलब क्या हो गया अपने को थर्टी टू पाई के पास जाना है, ठीक है। अब ये बताओ ये इवन पाई है तो क्या करना पड़ेगा x माइनस टू पाई, तो x की वैल्यू कितनी है यहाँ पे हंड्रेड, तो आंसर क्या आ जाएगा hundred minus two pi, thirty two pi. तो कितना आंसर आ गया ऑप्शन नंबर थ्री आ गया। ये आप ध्यान रखें ना, तो ग्राफ से बहुत ही जल्दी होता है ना, ग्राफ से बहुत ही जल्दी, गलती नहीं होती, मेन बात है ना, गलती नहीं होती। हाँ भाई देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कहना चाह रहा है, ये वैल्यू निकालनी है अपने को कॉट ऑफ इसकी सिग्मा। तो सबसे पहले क्या करो आप अंदर वाले से शुरुआत करो, अंदर क्या लिखा हुआ है सिग्मा ऑफ टू के, तो आपको पता है के की वैल्यू पहले वन डालोगे फिर टू फिर थ्री अप टू एन। तो यहाँ पे क्या बन रहा है आपका two plus four plus eight, तो sum of even natural numbers क्या होता है n into n plus one होता है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो आगे नेक्स्ट, आगे क्या है वन प्लस और इस पूरे के आगे क्या है कॉट इनवर्स। तो आप ध्यान से देखो, इसको रहने दो ना सिग्मा और आगे कॉट, इसको देख लेंगे बाद में। तो पहली बात तो ये कि यहाँ पे one plus n into n plus one बन गया, तो आप क्या करो इसको डिवाइड कर दो n plus one minus n लिख सकते हैं। अब ये क्या बन गया आपका cot inverse one plus a into b upon b minus a, तो क्या बन जाएगा ये cot inverse a minus cot inverse b, यानी कि cot inverse n minus cot inverse n plus one. ये बात क्लियर है। आगे क्या चल रहा है सिग्मा, एन की वैल्यू कहां से कहां तक है वन से लेके ट्वेंटी थ्री, आगे कौन है कॉट, सही है। अब रखो इसमें वैल्यू वन से लेके ट्वेंटी थ्री तक, तो क्या आ जाएगा बताओ, यहाँ पे आ जाएगा cot inverse one minus cot inverse कितना हो जाएगा टू, जब टू रखोगे तो कितना आएगा cot inverse two minus cot inverse three, और ऐसे चलते चलते कहां तक चले जाएंगे अपन कॉट इनवर्स बोलो कितना twenty three minus cot inverse twenty four, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या क्या कैंसिल आउट हो गया अपना, ये टू कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, सारे कैंसिल आउट हो जाएंगे बीच वाले। फर्स्ट बचा है तो क्या बचेगा लास्ट, तो फर्स्ट एंड लास्ट बचा है तो क्या लिख लेंगे इसको अपन cot inverse one minus cot inverse twenty four, cot inverse a minus cot inverse b, क्या बन गया cot inverse A into b plus one यानी कि one plus a into b upon b minus a, चौबीस माइनस एक, तो कितना हो गया बोलो, ये हो जाएगा चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस बटे तेईस, और आगे क्या है कॉट इनवर्स, और उसके आगे क्या चल रहा था अपना कॉट, तो आगे कॉट और चल रहा है, तो क्या बचेगा अपना आंसर बोलो, पच्चीस बटा तेईस यानी कि twenty five upon twenty three. तो option number second is correct. चलते हैं आगे। हाँ भाई next question number twenty one, let f x equal to x exponential x cube plus x square plus x for any real number x, let let g be the inverse of function f। तो g यदि f का इनवर्स है, g यदि f का इनवर्स है तो अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, अपन लिख सकते हैं g equal to f of inverse, f inverse x equal हो गया gx, ठीक है। तो अब मेरे को ये बताओ gx f inverse x equal है तो f of gx क्या आ जाएगा, लौट के x आ जाएगा। अच्छा ठीक है, अब आगे चलते हैं, अपने से किसकी वैल्यू पूछ रहा है, g dash E cube. तो जब भी इनवर्स फंक्शन का डेरिवेटिव पूछ रहा है ना, तो ये बात तो आप हमेशा ध्यान रखो कि आप क्या करो, इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट कर लो। डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्या आ जाएगा बताओ, f dash g x into अंदर वाले का डिफ्रेंशिएशन यानी कि g dash x equal to में कितना आ जाएगा बताओ, वन। तो यहाँ से जी डैश एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, इनवर्स का डेरिवेटिव आ गया one upon f dash g x. यहां तक ठीक है। अब अपने को क्या निकालना है इसमें, जी डैश ई क्यूब निकालना है। तो जी डैश ई क्यूब निकालना है तो क्या हो जाएगा बोलो, जी डैश ई क्यूब बराबर जहां जहां एक्स वहां वहां ई क्यूब रख दो आप, ये आ गया। अब बात हो रही है ई क्यूब की, तो ये बताओ जो फंक्शन दे रखा है उसमें फंक्शन अपने को क्या दे रखा है, एक्सपोनेंशियल, यानी कि ऐसा कुछ है, एफ एक्स बराबर x cube sorry e to the power x cube plus x square plus x, e to the power में है पूरा, है ना, ई टू दी पावर. तो ये बताओ मेरे को आप, हम्म f x equal to e to the power x cube plus x square plus x, ठीक है ना, ये अपने को फंक्शन दे रखा है एफ एक्स। तो मेरे को क्या चाहिए, ई क्यूब चाहिए। तो ई क्यूब कब आएगा, जब मैं एक्स को रिप्लेस कर दूं किससे बताओ, ई की पावर थ्री चाहिए, तो वन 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 हो जाए तीनों, तो एक्स की वैल्यू वन पर क्या आ जाएगा, ई क्यूब मिल रहा है मेरे को एक्स की जगह वन रखने पर। तो ई क्यूब किसके इक्वल है, एफ वन के, बट अपने को क्या चाहिए, जी ऑफ ई क्यूब। तो जी ऑफ ई क्यूब किसके बराबर हो जाएगा बताओ, यहां से आ जाओ, यहां पर देखो ध्यान से, जी ऑफ ई क्यूब किसके बराबर हो जाएगा बताओ, जी ले लूं मैं तो जी ऑफ एफ वन के इक्वल हो जाएगा, तो जी ऑफ ई क्यूब बराबर हो जाएगा जी ऑफ एफ वन के, और जी ऑफ एफ वन की वैल्यू क्या होगी बताओ, जी क्या है, एफ का इनवर्स है, तो जी ऑफ एफ वन की वैल्यू क्या होगी, वन होगी। तो इसका मतलब क्या हो गया, जी ऑफ ई क्यूब की वैल्यू कितनी आ गई, वन आ गई। तो जी ऑफ ई क्यूब की वैल्यू यदि वन आ गई है तो अपन क्या लिख सकते हैं कि ये वैल्यू जो आ रही है वो आ रही है one upon f dash one. तो एफ डैश वन आ रही है तो एफ डैश वन की वैल्यू कितनी होगी वो आप निकाल लो। तो आप एक काम करो, इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट कर लो और एक्स की वैल्यू वन पुट कर दो। तो फंक्शन को डिफ्रेंशिएट कर लोगे आराम से, एफ डैश x कितना आ जाएगा बताओ, e की पावर जो भी है वो सेम रहेगा, x cube plus x square plus x into इसका डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, three x square plus two x plus one. अब x की वैल्यू वन रख देना, क्या आ जाएगा, three plus two plus one तो हो गया सिक्स, ई की पावर थ्री, तो कितना आ जाएगा one upon six into e cube. तो क्या आंसर आएगा इसका, one upon six into e cube, यानी कि ऑप्शन नंबर वन। चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22। देखो क्वेश्चन कैसा है, सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल एकदम बेसिक है, कोई दिक्कत नहीं है, बस थोड़ी सी कैलकुलेशन वाला बात है, है ना, थोड़ा सा लिखना पड़ेगा आपको। तो देखो जब भी सीरीज इन्फिनाइट तक जा रही है तो आप क्या करो, ये चेक करो कि कहाँ से फंक्शन रिपीट होना शुरू हुआ है। तो देखो y का वैल्यू दे रखा है अपने को अंडर रूट ऑफ x से शुरू हुआ है, तो under root x plus under root y plus under root x, तो जहां से फंक्शन रिपीट होना शुरू हो गया, दोबारा आना शुरू हो गया, तो उस पूरे को क्या मान लो आप, जो दे रखा था, तो क्या हो जाएगा ये y equal to under the root of x plus under root y plus under root, ये वाला पूरा पार्ट क्या बन गया, y बन गया। मतलब जो पार्ट रिपीट हो रहा है, बार बार आ रहा है, उसको आप क्या मान लो, जो दे रखा है, क्या मान लिया, y। तो क्या बन गया बताओ, अब दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दो तो y square बराबर क्या हो जाएगा, x plus under root two y आ जाएगा। अब इसको इधर ले आओ पहले, तो क्या बन गया ये वाई स्क्वायर माइनस एक्स बराबर रूट टू वाई। एक बार और स्क्वायरिंग कर दो जिससे कि रूट का साइन गायब हो जाए, तो एक बार और स्क्वायर करोगे तो क्या मिल जाएगा, y की power four plus x square minus two x into y square बराबर टू वाई। अब इसको आपको डिफ्रेंशिएट करना है, वाई डैश निकालना है, वाई डैश की वैल्यू निकालनी है ना, आ जाएगी ऑप्शन नंबर फोर्थ। कर लोगे यहाँ से तो, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 क्या कह रहा है, इफ एफ एक्स बराबर ये है तो f dash pi by four निकालना है। तो देखो ये क्वेश्चन देखते ही समझ आ रहा है ना कि डिफरेंशिएबिलिटी एग्जिस्ट नहीं करेगी, क्योंकि cos of cos x minus sin x की बात हो रही है, तो cos x minus sin x में आपको पता है कि cos और sin की वैल्यू सेम होती है कहां पर, पाई बाई फोर पर। तो जब मैं पाई बाई फोर के लेफ्ट में पूछूंगा, पाई बाई फोर के लेफ्ट में पूछूंगा तो कैसा खुलेगा ये, पाई बाई फोर से जस्ट पहले क्या होगा, cos बड़ा होगा साइन छोटा होगा, तो कैसा खुलेगा, पॉजिटिव खुलेगा। पाई फोर के लेफ्ट में क्या होगा, x tending to pi by four के नेगेटिव में क्या होगा, एफ एक्स बराबर होगा cos माइनस साइन। लेकिन जब मैं बात करूंगा राइट साइड की, यानी कि पाई बाई फोर से जस्ट बड़े के लिए, तो ये मॉडुलस कैसा खुलने वाला है, नेगेटिव, तो एफ ऑफ एक्स बराबर आएगा उल्टा क्या, साइन माइनस कॉस। तो अब आप देख लो दोनों का जो डेरिवेटिव है, इसका डेरिवेटिव तो क्या आ जाएगा, माइनस साइन माइनस कॉस, और इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, कॉस प्लस साइन। तो दोनों की वैल्यू अलग अलग आ रही है, लिमिट है ना एडजस्ट नहीं करेगा, तो क्या आएगा, नन ऑफ दी जाएगा। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखें, जब भी मॉडुलस आ रहा है तो ध्यान रखें किस वैल्यू के अराउंड वो पूछ रहा है आपसे, है ना। तो पाई फोर के आस और पास क्या होता है, साइन चेंज होगा ना, मॉडुलस का साइन चेंज होगा। पाई बाई थ्री की बात होती तो बात अलग है, पाई बाई थ्री के पहले हो चाहे बाद में हो, आपको पता है साइन एक्स ही बड़ा होता है, क्योंकि साइन एक्स कैसा फंक्शन है इंक्रीजिंग और कॉस एक्स फंक्शन कैसा फंक्शन है डिक्रीजिंग, है ना, इसलिए।
Question number 24, if f x बराबर दिस देन एफ डैश क्या होगा। तो देखो बेस भी वेरिएबल है, बेस वेरिएबल है और लॉग के अंदर भी वेरिएबल आ रहा है, तो क्या कर लें, पहले बेस चेंज थ्योरम लगा लें लॉग की, तो क्या हो जाएगा log of log x upon में l n x, base e ले लिया मैंने, है ना, तो एफ एक्स ये आ गया अपने पास, तो एफ डैश क्या हो जाएगा बताओ, एफ डैश हो जाएगा अपने पास ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन, क्वोशेंट रूल लगा रहा हूं मैं, ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा one upon L N x, और एल एन एक्स का differentiation one upon x into नीचे वाला माइनस नीचे वाले का डिफरेंशिएशन इंटू ऊपर वाला L N of L N x, और नीचे इस पूरे का होल स्क्वायर किसका, डिनोमिनेटर का, एल एन एक्स का। तो यहाँ तो L N x L N x cut गया, यहाँ कुछ नहीं कटा, कोई बात नहीं, वन अपॉन एक्स दोनों में से कॉमन आ गया, यहाँ वन अपॉन एक्स बचा, यहाँ भी वन अपॉन एक्स है, तो अंदर क्या बचेगा one minus L N of L N x, और इस पूरे के नीचे क्या आ गया एल एन एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। तो बताओ क्या पूछ रहा है ये, f dash e, f dash e पूछ रहा है, तो ई रख देना वो आप, तो ये तो क्या हो गया एल एन ई की वैल्यू कितनी होगी वन, और लॉग वन की वैल्यू जीरो, तो यहाँ तो क्या बचेगा वन अपॉन ई, और यहाँ पे क्या हो जाएगा वन, तो वन अपॉन ई आ गया आंसर, यानी कि ई की पावर माइनस वन, नीचे वाला आएगा आंसर फोर, ठीक है। चलें आगे, चलो क्वेश्चन नंबर 25, देखो क्या करेंगे, पहले तो मैं आपको समझा दूं, समझाती क्वेश्चन हो जाएगा। देखो कैसे, ये जो अंदर रूट के अंदर जब भी रूट आए ना तो हमेशा चेक करो कहीं ऐसा तो नहीं है परफेक्ट स्क्वायर बन रहा हो अंदर वाला, और 90% केसेस ऐसे होते हैं जिसमें रूट के अंदर रूट आ रहे हैं ना कई सारे, या फिर दो ही आ रहे हैं, काफी है दो भी है ना, तब वो क्या बन जाता है परफेक्ट स्क्वायर अंदर वाला। और चेक करो आप इसको, तो ये क्या बन रहा है एक्स प्लस टू, इसमें से टू बाहर निकालो तो रूट टू बाहर आ गया, अंदर क्या बच गया एक्स माइनस टू, ये है पूरा रूट में, ठीक है। तो आप देखो जरा कैसे करते हैं, याद है ना, टू ए बी की फॉर्म में लिख देते हैं इसको अपन, फिर चेक करते हैं कौन ए है कौन बी है। तो मैंने एक इसको मान लिया, एक इसको मान लिया, दोनों का स्क्वायरिंग चेक करो, root two plus under root x minus two का होल स्क्वायर, ये आ रहा है कि नहीं आ रहा चेक करो। रूट टू का square two, root x minus two का square x minus two, two से टू कट गया, क्या बचा एक्स, तो ये एक्स है, बिल्कुल एक्स है अपने पास। A square plus B square plus two A B, तो two into A into B बिल्कुल आ रहा है। तो ये यहां से क्या आ गया अपने पास root two plus under root x minus two का होल स्क्वायर। अब आगे भी वही सेम है, लेकिन आगे क्या है माइनस साइन आ रहा है, और माइनस साइन आ रहा है तो अब आपको चेक करना पड़ेगा क्या कि किसका होल स्क्वायर बनेगा। एक्स की वैल्यू कितनी है अपने पास 102 पे चेक करनी है, 102 के राइट में, तो यहाँ पे आप 102 रखोगे तो 102 से 102 माइनस दो कितना हो गया 100, 100 का अंडर रूट कितना आएगा 10, ये आएगा 10 और ये है रूट टू। सिंपल सी बात है, 10 बड़ा होता है रूट टू से, इसका मतलब दूसरा वाला जो है, मैं इसकी बात कर रहा हूं, ठीक है ना, तो इसके अंदर क्या बनने वाला है root x minus two minus root two का होल स्क्वायर है ना, ये बनेगा। तो बताओ क्या बन गया एफ एक्स, एफ एक्स आ गया आपका फाइनली। यहां से तो क्या बाहर आएगा, कुछ भी निकाल लो एक ही बात है, बीच में प्लस साइन है, तो under root x minus two plus root two, और यहां से क्या बाहर आएगा Root x minus two minus root two, है ना। ये ध्यान रखो, आप मॉड लगाओ, जब भी आप रूट लो मॉड लगाओ, ये मॉड नहीं लगाना है तो आप सोच लो थोड़ा सा कि कौन आगे आएगा कौन पीछे आएगा, ठीक है ना। अब बताओ क्या पूछना है, क्या पूछ रहा है आपसे, ये पूछ रहा है एफ डैश एक सौ दो पॉजिटिव। तो बताओ एफ डैश एक्स निकाल लें पहले, एफ डैश एक्स निकाल लेते हैं, रूट से रूट टू तो कट गया, तो क्या हो जाएगा one upon two root x minus two, और ये ट्वाइस हो गया ना, दोनों सेम सेम है तो, तो बताओ कितना आंसर आ जाएगा, टू से टू कट गया, one upon under root of x minus two कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। और ये आगे क्या था, टेन से मल्टीप्लाई हो रहा है तो टेन से मल्टीप्लाई कर दो, ten into ten into ten, तो टेन से टेन कट गया, क्या आंसर आ जाएगा, वन आंसर आएगा। इसका मतलब इसका आंसर, इसका आंसर आ रहा है वन। चलो चले नेक्स्ट, आगे समझने। ये जो परफेक्ट स्क्वायर बनाने वाला तरीका है ना, ये आप अच्छे से थोड़ा सा कर लें, है ना, ढंग से। हाँ भाई, next question number one, section B start हो गया, पार्ट ए, सेक्शन ए खत्म। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, if range of hmm if range of function f x equal to this, इसकी रेंज पूछना चाह रहा है, हाँ बताना चाह रहा है क्या है, पी से क्यू, तो बताओ पी प्लस क्यू का वैल्यू क्या होगा, है ना। नॉर्मल क्वेश्चन है, ज्यादा वैसा नहीं है अलग। सबसे पहली बात को पता है इनवर्स फंक्शन की जब भी रेंज की बात होगी, है ना, दो तीन इनवर्स फंक्शन आ रहे हैं, तो पहले आप क्या चेक कर लें उसका कॉमन डोमेन क्या है। तो कॉमन डोमेन की बात कर रहा हूं मैं, तो बताओ साइन इनवर्स एक्स का डोमेन क्या होता है, माइनस वन से plus one, tan inverse x का तो क्या होता है आर, तो दोनों का कॉमन डोमेन क्या होगा, माइनस वन से प्लस वन हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हो गया, अच्छा इसका तो क्या है ऑल रियल नंबर, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो अब हम इसका मतलब जो मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू है कहां एग्जिस्ट कर रही होगी, माइनस वन और प्लस वन पर। चलो तो निकाल लो, तो x बराबर माइनस वन पे मिनिमम वैल्यू आ जाएगी और x बराबर प्लस वन पर मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी। तो निकाल लोगे आराम से, बताओ माइनस वन पे कितना आ गया ये, माइनस पाई बाई टू, चलो यहीं रख दूं, minus pi by two plus two into tan inverse minus one कितना हो जाएगा, माइनस का पाई बाई फोर, और बोलो आगे प्लस एक्स स्क्वायर यानी कि one minus four plus one, x की जगह क्या रख दिया आपने, माइनस वन रख दिया, ठीक है ना। अब बताओ कितना हो गया, one one two minus two, ये माइनस का पाई बाई टू, तो माइनस का पाई आ गया ये तो, और ये कितना आ रहा था, माइनस का टू आ रहा है, बिल्कुल, तो माइनस पाई माइनस टू आ रहा है, किसका रेंज, किसका मिनिमम वैल्यू, और कहां पर आ रही है, एक्स बराबर माइनस वन पे। समझ में आ गई बात। कॉमन डोमेन देखेंगे पहले, और कॉमन डोमेन निकालने के बाद फिर मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू आप निकाल लोगे आराम से। अब बताओ वन पे क्या आ जाएगी, मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी, तो वन पे मैक्सिमम वैल्यू निकाल लो, तो वन रखोगे तो क्या मिल जाएगा यहाँ से, साइन इनवर्स वन कितना हो गया बोलो, pi by two, tan inverse one कितना हो गया, पाई बाई फोर। आगे चलो वन रखोगे तो one plus four plus one, तो कितना आ गया सॉल्व हो गया ये, pi by two plus pi by two pi, तो ये आ रहा है पाई प्लस छः, पाई प्लस सिक्स आ रहा है, और ये क्या रहा था minus pi plus minus two, तो ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, ये आ रहा है पी, ये आ रहा है क्यू, दोनों को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा फोर। इसका मतलब बेटा आपको जो फिल करना है ऑप्शन आंसर वो क्या करना है, जीरो को जीरो फोर, ठीक है। चलें आगे, चलो next question number two, the value of this, इसकी वैल्यू निकालनी है आपको। तो बताओ क्या किया जाए। सबसे पहला काम तो अपन एक काम ये कर लेते हैं, दोनों को किसमें चेंज कर लो आप, टेन में, सही रहेगा है ना। तो टेन में चेंज करोगे कितना आ जाएगा बताओ, टेन इनवर्स ये तो आ जाएगा थ्री बाई फोर, ये पहले से कितना दे रखा है tan inverse two by three, दोनों ही पॉजिटिव हैं, दोनों का प्रोडक्ट लेस देन वन है, तो x into y less than one हो और एक्स वाई दोनों ग्रेटर देन जीरो हो, तो क्या होता है tan inverse x plus y upon one minus x into y, याद आ रहा है? तो क्या आ जाएगा बताओ, tan of tan inverse, solve कर लो, तीन तीन नौ, चार दूनी आठ, आठ और नौ कितना हो गया सत्रह। इसको काटो मत है ना, कभी भी कैंसिल आउट मत किया करो, इजी रहता है सॉल्व करना, ठीक है ना। तो तीन चौक बारह, बारह में छह गए तो छह, तो कितना आ रहा है सत्रह बटे छह आ जाएगा इसका आंसर। इसका मतलब सेवनटीन अपॉन सिक्स आ रहा है। तो p plus Q कितना आ जाएगा आपका ट्वेंटी थ्री। तो आपको बेटा फिल करना है इसमें आंसर क्या, टू थ्री ट्वेंटी थ्री। चलें आगे, चलो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है ये, the absolute value of this one, इसका एब्सोल्यूट वैल्यू निकालना है आपको। तो बताओ क्या किया जाए, पहले एक काम करो इसको अल्फा मान लो आप, तो क्या हो जाएगा tan two alpha minus pi by four. तो दो तरीके हैं, या तो लगा दो इसमें, लगा दो चलो tan A minus tan B upon one plus tan A tan B है ना, या फिर आप एक काम ये कर सकते हो, इसमें पहले टू टेन इनवर्स एक्स का लगा दो और उसके बाद ये लगा लो, है ना, एक ही बात है, कैसे भी कर लो। क्या ये लगा लेते हैं ना, ये लगा लेते हैं, तो क्या हो जाएगा बताओ, tan A minus tan B, या वही लगा लेते हैं ना, एक बार में आ जाएगा सीधे, वैल्यू तो वन से छोटी है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या आ जाएगा बताओ, बताओ tan two tan inverse x क्या हो जाएगा, tan inverse two upon five upon one minus twenty five, तो कितना आ गया ये टेन ऑफ टेन इनवर्स पच्चीस पांच दूनी दस चौबीस बारह, फाइव बाई ट्वेल्व आ रहा है, देखो चेक करो आराम से, फाइव बाई फोर सही है। अब इसमें कर दो tan A minus tan B upon one plus tan A tan B, तो कितना आ जाएगा बताओ, टेन ए यानी कि five by twelve minus tan B यानी कि वन अपॉन में one plus tan A tan B, कितना आंसर आ रहा है सॉल्व हो गया देखो, ये आ जाएगा माइनस का सेवन ऊपर और नीचे आ रहा है बारह और पांच सत्रह, तो ऊपर तो आ जाएगा बेटा माइनस का सेवन और नीचे आ जाएगा सत्रह। तो एब्सोल्यूट वैल्यू कह रहा था, इसका मतलब कितना आ गया सेवन अपॉन सेवनटीन, तो आंसर कितना आ जाएगा इसका भी सत्रह और सात चौबीस।
कितना आंसर आ जाएगा, 17 और 7 24, ठीक है। अच्छा, इसको वैसे भी करते तब भी सेम ही पड़ता है, है ना, कोई ज्यादा खास अंतर नहीं है। चलो, इफ y बराबर ये then dy upon d x at x बराबर 0 कितना होगा। तो एक काम करो आप, अपने पास y दे रखा है और dy upon D x निकालना है, तो आपको जो सीरीज दिख रही है उसमें क्या है, x की पावर बढ़ती जा रही है ना, x, x square, x की पावर 4 है ना। तो एक काम करो आप 1 माइनस एक्स से इसको मल्टीप्लाई कर दो और डिवाइड कर दो, तो ये क्वेश्चन आसान हो जाएगा बहुत ही। ये क्वेश्चन और भी था ऐसा है ना, तो क्या हो जाएगा बताओ, 1 माइनस एक्स स्क्वायर बन जाएगा पहले, फिर 1 माइनस एक्स की पावर 4, फिर 1 माइनस एक्स की पावर 8, और लास्ट में क्या हो जाएगा, 1 माइनस एक्स की पावर 2 की पावर एन प्लस 1। बोलो गलत तो नहीं कह रहा? हम्म, ठीक है, सही है ना, बोलो ना। 1 minus x into one plus x क्या हो गया, 1 minus x square, 1 minus x square into one plus x square क्या बन जाएगा, 1 माइनस एक्स की पावर 4, 1 माइनस एक्स की पावर 8। तो इसका क्या हो रहा है, पावर का डबल होता जा रहा है, तो 1 माइनस क्या हो जाएगा, एक्स की पावर 2 इंटू 2 की पावर एन, तो पावर ऐड हो जाएँगी तो एन प्लस वन हो जाएगा, और नीचे क्या आ रहा है, 1 माइनस एक्स, माइनस साइन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में। तो एक्स की पावर 2 की power n plus one minus one upon में एक्स माइनस वन, इसको डिफ्रेंशिएट कर लो आप। तो बताओ डिफ्रेंशिएट करके क्या आ जाएगा, वाई डैश बराबर ऊपर वाले का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, 2 की power n plus one x की पावर 2 की power n plus one minus one into नीचे वाला माइनस नीचे वाले का डिफ्रेंशिएशन तो कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा सीधे सीधे, तो ऊपर वाले लिख दूं मैं डायरेक्ट, एक्स की पावर 2 की power n plus one minus one और नीचे वाले का होल स्क्वायर, ठीक है, ये आ गया। अब बोलो कहां पे निकालनी है वैल्यू अपने को, एक्स बराबर 0 पर, तो 0 पे निकालनी है तो एक्स का 0 रख दो आप, तो बताओ क्या आ जाएगा, वाई डैश 0 कितना आ जाएगा, तो जहां जहां एक्स है वहां 0, तो ये तो कंप्लीट 0 हो गया। और इसमें देखो, इसमें 0 रखोगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ऊपर तो आ गया 1 और नीचे भी आ गया 1, तो वैल्यू कितनी आ रही है, इसका मतलब 1 आ रही है। तो क्वेश्चन तो आसान है, बस थोड़ा सा क्या है समझने वाली बात है कि किस तरीके से शुरू करें। लॉग लेके भी कर सकते थे बट ये ज्यादा तरीका सही रहेगा, ठीक है। तो इसका आंसर बेटा क्या फिल करना है आपको, 0 1। चलते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर, अच्छा फोर्थ हो गया था, फिफ्थ, ओके लास्ट क्वेश्चन। देखो फंक्शन दे रखा है और फंक्शन दे रखा है और उसमें क्या करना है आपको, उसमें क्या करना है आपको, फंक्शन का एफ डैश यानी कि डेरिवेटिव फाइंड करना है। तो क्या करोगे, सबसे पहली बात जब भी जी I F आए ना तो ये चेक करो कि इंटरवल क्या है एक्स का, एक्स का जो इंटरवल है उसी से उसका आंसर आएगा। तो एक्स का इंटरवल है यहाँ 1 से 2, तो आप बताओ एक्स का इंटरवल यदि 1 से 2 है और जी I F x ले रहा हूं तो इसका मतलब जी I F x की वैल्यू कितनी हो गई, 1 हो गई। तो जी I F x यदि 1 हो गया तो अंदर क्या बच गया, मात्र और मात्र आपका pi by two minus x cube बचेगा, 1 इंटू समथिंग समथिंग।
ये आ गया। अब बताओ cos 90 minus theta क्या होता है, साइन थीटा, तो ये क्या बन गया आपका साइन एक्स क्यूब। ये कौन है, y या एफ एक्स, कुछ भी कह लो, है ना, एक ही बात है, एफ एक्स लिख देता हूँ, कोई बात नहीं, ठीक है। तो एफ एक्स आ गया। अब क्या करना है अपने को, एफ डैश निकालना है, तो एफ डैश निकाल दो, आसान हो गया क्वेश्चन एकदम। एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा बोलो, साइन का differentiation cos x cube into में क्या आ गया थ्री एक्स स्क्वायर। अब कहां पर वैल्यू निकालनी थी आपको, cube root of pi by two, रख दो इसमें cube root of pi by two, तो cube root of pi by two रखोगे तो क्यूब होके क्या हो जाएगा, क्यूब रूट कैंसिल आउट हो जाएगा, बाकी से कोई मतलब नहीं है। क्यों, क्योंकि अपने को जरूरत नहीं पड़ेगी इसकी, क्योंकि ये क्या बन गया कॉस पाई बाई टू, और कॉस पाई बाई टू की वैल्यू होती है जीरो, सो आंसर है जीरो। तो बेटा आपको फिल करना है इसमें जीरो, ठीक है। तो ये आपका था मैथ्स का सॉल्यूशन, करते रहो मेहनत अच्छे से। Thank you.
Hello students, myself Dinesh Dadhich, team chemistry CLC. Math chem 13 का पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं। तो 13 के पेपर में first question, if 100 ml if 100 ml of 0.1 m CH3COH titrated against 0.1 m NaOH, calculate the pH of resulting solution. CH3COH weak acid है, इसे NaOH strong base के साथ टाइट्रेट कर रहे हैं। हमने कहा CH3COH, CH3COH इसको NaOH के साथ टाइट्रेट कर रहे हैं, तो एसिड बेस रिएक्शन होगी फर्स्ट ऑफ ऑल, तो बनेगा CH3COONa plus H2। Acid base reaction होगी तो अपने पास यहाँ मिली इक्विवेलेंट, इनिशियल जो मिली इक्विवेलेंट होंगे वो मिली इक्विवेलेंट अपने पास एसिड के कितने हो गए जी, टेन इंटू जीरो पॉइंट वन, तो कितना हो गया टेन मिली इक्विवेलेंट हो गए। इसके मिली इक्विवेलेंट कितने हो गए, फाइव मिली इक्विवेलेंट हो गए। इनिशियली ये जीरो हो गया और ये जीरो हो गया। फाइनल मिली इक्विवेलेंट अपने पास जो हो गए वो इसके फाइव रह गए रिमेनिंग, इसके जीरो रह गए, इसके फाइव बन गए और इसके फाइव बन जाएंगे। अपने पास क्या रहा, वीक एसिड और इसी वीक एसिड का कॉन्जुगेटेड सॉल्ट रहा। कॉन्जुगेटेड सॉल्ट रहा तो अपने पास क्या बन गया, एसिडिक बफर बन गया। एसिडिक बफर के लिए पीएच इक्वल टू अपने पास होता है pH is equal to pK plus log salt upon log salt upon acid होता है, लॉग सॉल्ट अपॉन एसिड। तो यहां पे pH is equal to pK कितना हो गया, पीके अपने पास गिवन है 4.76, ये 4.76 प्लस लॉग, यहां दोनों सेम यूनिट में लिखने, इक्विवेलेंट के टर्म में लिख सकते हैं, तो 5 डिवाइडेड बाई 5 ये कितना हो गया, तो ये अपने पास pH is equal to हो जाएगी 4.76। तो अपने पास कौन सा आंसर हो जाएगा, अपने पास 4.76 का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ओके, Next question 2 number, Ksp of strontium fluoride in water is this. The molar solubility of SrF2 in NaCl. SrF2 की मोलर सोल्युबिलिटी NaCl में कैलकुलेट करनी है। SrF2 अपने पास आयोनाइज्ड जो होगा वो इस तरह से आयोनाइज्ड होगा, Sr plus two plus two F minus. NaCl के प्रेजेंस में कैलकुलेट करनी है तो NaCl, Na plus plus Cl minus, कोई भी कॉमन आयन इसमें क्या नहीं है, अवेलेबल नहीं है। कॉमन आयन अवेलेबल नहीं है तो जो नॉर्मल वाटर में सोल्युबिलिटी आएगी वही सोल्युबिलिटी क्या हो जाएगी, इसकी रह जाएगी। केएसपी अपने पास गिवन है, Ksp is equal to four S cube होता है इसके लिए, तो केएसपी अपने पास हो गया three point two into ten to power minus fourteen अपने पास गिवन है, तो अपने पास ये हो जाएगा फोर इंटू एस क्यूब, ठीक है। ये हो गया अपने पास S is equal to अपने पास हो जाएगा two into ten to power minus five हो जाएगा, two into ten to power minus five हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन अपने पास करेक्ट हो जाएगा, two into ten to power minus five. Okay dear students, next check करते हैं। Third question, what will be the value of Kw at 90 degree centigrade if H plus in the pure water as 10 to power minus 6 gram per liter? Dear students, अगर प्योर वाटर अपने पास है H2, तो ये होगा H3O plus and OH minus ion. जितने अपने पास H plus आयन अवेलेबल होंगे उतने ही कौन अवेलेबल होंगे, OH माइनस आयन अवेलेबल होंगे। ये कितना हो गया ten to power minus six M, तो ये भी कितना हो जाएगा ten to power minus six M हो जाएगा। और Kw इक्वल टू अपने पास होता है concentration of H three O plus upon multiply by concentration of OH minus. ये Kw इक्वल टू अपने पास हो गया ten to power minus six into ten to power minus six, तो Kw अपने पास हो जाएगा अपने पास one into ten to power minus twelve, one into ten to power minus twelve. कौन सा ऑप्शन हो गया? थर्ड ऑप्शन अपने पास करेक्ट हो जाएगा। Okay students, Next four number question discuss करते हैं। When the HCl gas is passed in the saturated solution of common salt, common salt means NaCl, then pure NaCl precipitate because pure NaCl precipitate हो जाएगा। अगला बोल रहा है NaCl का सैचुरेटेड सॉल्यूशन है, इसमें HCl गैस पास करते हैं, ये हो गया अपने पास Na plus plus Cl minus, इसमें HCl गैस पास करेंगे तो HCl gas H plus plus Cl minus, कैसा इफेक्ट लग रहा है? कॉमन आयन इफेक्ट लग रहा है, common ion effect. Due to the common ion effect क्या हो जाएगा? Q of NaCl, NaCl का Q होता है वो किसके इक्वल होता है? Na प्लस और Cl माइनस के इक्वल होता है। तो आयोनिक प्रोडक्ट है, आयोनिक प्रोडक्ट ऑफ NaCl है वो किससे ज्यादा हो जाएगा? इसके KSP से ग्रेटर हो जाएगा, और आयोनिक प्रोडक्ट इसके KSP से ज्यादा हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा? प्रेसिपिटेट हो जाएगा। चेक करते हैं, ionic product of Na plus and Cl minus exceed the solubility product and NaCl क्या हो जाएगा? प्रेसिपिटेट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया? फर्स्ट वाला ऑप्शन ही करेक्ट हो गया। ओके, अच्छा fifth question, pH of 0.1 m acetic acid is 3, then dissociation constant of the acid will be. अपने पास CH3COOH गिवन है, इस CH3COOH के लिए अपने पास हो गया CH3CO minus plus H plus. इसके लिए जो अपने पास concentration of H plus ion होती है वो होती है अंडररूट Ka इंटू C के इक्वल होती है। KH प्लस कितना हो गया इसके लिए? टेन टू पावर माइनस थ्री, और ये अपने पास Kw कैलकुलेट करना है और C कितना हो गया? 0.1 m, 0.1। तो अपने पास ये हो गया ten to power minus six is equal to K W into zero point one, K, K A, K into zero point one. तो अपने पास यहाँ K कितना हो जाएगा? K is equal to ten to power minus five हो जाएगा। और कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा? One into ten to power minus five वाला करेक्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट A solution, a 50 ml solution has pH equal to 1 mixed with the 50 ml solution pH equal to 2. pH of the mixture nearly will be. दो सॉल्यूशन को हम मिक्स कर रहे हैं, जब दो सॉल्यूशन को मिक्स कर रहे हैं तो resultant number of H plus ion in solution होंगे, ये हो जाएंगे N one V one plus N two V two equal to क्या हो जाएगा, एनवी हो जाएगा। डी स्टूडेंट्स, एन वन कितना हो गया, ten to power minus one, P H one है तो ten to power minus one, V one कितना हो गया, फिफ्टी एम एल हो गया अपने पास, प्लस एन टू कितना हो गया, ten to power minus two, ठीक है, we to कितना हो गया, फिफ्टी एम एल हो गया। एन नेट कैलकुलेट कर लेते हैं और ये कितना हो गया, हंड्रेड एम एल हो गया। इससे यहां से एन कैलकुलेट किया तो अपने पास आ गया five point five into ten to power minus two. तो पीएच ऑफ सॉल्यूशन कितनी हो जाएगी, two minus log five point five, pH अपने पास हो जाएगी वन पॉइंट टू सिक्स अपने पास पीएच आ जाएगी। तो क्या पीएच हो जाएगी, वन पॉइंट टू सिक्स अपने पास पीएच हो जाएगी। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं dissociation constant of the two acid H A one and H A two are one point six into ten to power minus four and one into ten to power minus five respectively. The relative strength of acid, acid होते हैं उनकी रिलेटिव स्ट्रेंथ अपन डिफाइन करते हैं अल्फा से। तो रिलेटिव स्ट्रेंथ का मतलब हो गया alpha one upon alpha two equal to अपने पास हो जाएगा under root K one upon K A two. यहां से अपन सोल्व करते हैं तो अल्फा वन और अल्फा टू का रेशियो अपने पास आ जाएगा one point six into ten to power minus four into अपने पास हो गया टेन टू पावर माइनस फाइव, इसका अंडर रूट हो गया, ठीक है। इससे ये कैंसिल आउट हो गया, टेन टू पावर माइनस वन रहा, सिक्सटीन डिवाइडेड बाई वन आ गया, तो अपने पास क्या हो जाएगा, फोर रेशियो वन आ जाएगा। तो अपने पास रिलेटिव एसिडिक स्ट्रेंथ कितनी हो जाएगी, फोर रेशियो वन हो जाएगी। Okay dear students, next, next question, 50 ml of 0.2 m KOH solution added to 40 ml 0.5 m HCO solution, the pH of resulting solution. तो डियर स्टूडेंट्स, इसमें हमें KOH strong base हो गया, किसके साथ मिक्स्ड कर रहा है अपने पास HCOH, HCOH अपने पास क्या हो गया, HCOOH, ये वीक एसिड हो गया। एसिड और बेस में फर्स्ट ऑफ ऑल रिएक्शन होगी, क्या बन जाएगा, HCOOK बन जाएगा, प्लस क्या बन जाएगा, वाटर बन जाएगा H2O। इसके इनिशियल जो मिली इक्विवेलेंट है, इनिशियल मिली इक्विवेलेंट जो हो जाएंगे, मिली इक्विवेलेंट जो हो जाएंगे ये कितने हो गए अपने पास, 50 इंटू जीरो पॉइंट टू, ये हो गया 50 इंटू जीरो पॉइंट टू। इसके इनिशियल मिली इक्विवेलेंट कितने हो गए, 40 इंटू जीरो पॉइंट फाइव, ये मिली इक्विवेलेंट अपने पास हो गए 5 मल्टीप्लाई 10, और ये मिली इक्विवेलेंट अपने पास हो गए, ये अपने पास हो गए 20, ये अपने पास 0 और 0। फाइनल अपने पास इसके जो मिली इक्विवेलेंट हो जाएंगे वो अपने पास हो गए कितने, 0, इसके कितने हो गए 10, इसके कितने बन गए 10, और इसके बन गए 10। डियर स्टूडेंट्स, अब देखिए सॉल्यूशन में अपने पास क्या-क्या अवेलेबल है। एक तो क्या अवेलेबल हो गया, वीक एसिड, और इसी वीक एसिड का कॉन्जुगेटेड सॉल्ट कैसा बन गया, एसिडिक बफर बन गया। एसिडिक बफर बन गया तो हम कह सकते हैं pH is equal to, pH is equal to pK plus log concentration of salt upon concentration of acid। इससे हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, पीएच कैलकुलेट कर सकते हैं। पीके कितना गिवन है, four minus one point eight, four minus one point eight, तो फोर माइनस वन पॉइंट एट का मतलब पीके अपने पास हो गया, पीएच इज इक्वल टू अपने पास हो गया three point seven five plus log salt और एसिड की कितना अमाउंट है 10, और इसका भी अमाउंट कितना है 10, टोटल वॉल्यूम से डिवाइड करेंगे तो सेम ही आ जाएगा। तो पीएच इज इक्वल टू कितना हो जाएगा अपने पास, 3.75 अपने पास पीएच हो जाएगी। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट अपने पास आंसर आ गया 3.75। ओके, नेक्स्ट चेक करते हैं। Next, when the 100 ml 0.1 m CH3COH mixed with 0.2 m NaOH H3O plus in the solution. Solution में H plus ion की कंसंट्रेशन कैलकुलेट करनी है, तो CH3COOH वीक एसिड हो गया, इसकी रिएक्शन किसके साथ करवा रहे हैं, NaOH के साथ करवा रहे हैं। अपने पास क्या बन जाएगा, CH3COONa plus क्या हो गया, एक मिनट, अपने पास C H three C O N A plus क्या बन जाएगा, अपने पास H2O बन जाएगा। ये अपने पास H2 हो गया। अब हमने ये कहा, अपने पास लिखा है इसके कितने मिली इक्विवेलेंट हो गए, इसके इनिशियल मिली इक्विवेलेंट हो गए 100 इंटू जीरो पॉइंट फोर, इसके मिली इक्विवेलेंट क्या हो गए 100 इंटू जीरो पॉइंट टू, इसके इक्विवेलेंट 0 और 0, इसके फाइनल जो मिली इक्विवेलेंट हो जाएंगे वो कितने हो जाएंगे 40 फाइनल। तो ये कितने हो गए 40, फाइनल कैलकुलेट करने तो ये 40 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, ये 20 हो जाएगा। तो फाइनल अपने पास इसका कितना रह गया 20, इसका 0, इसका कितना हो जाएगा 20 और इसका भी 20। अपने पास क्या बन गया, बफर सॉल्यूशन बन गया। ये एसिडिक बफर सॉल्यूशन बन गया। एसिडिक बफर सॉल्यूशन में pH is equal to क्या होता है, pH is equal to pK plus log salt upon acid होता है। ये अपने पास सॉल्ट अपॉन एसिड होता है। अब हम इसमें बता सकते हैं कि pH is equal to अपने पास क्या आ जाएगा, pH is equal to अपने पास ये भी 20 हो गया और ये भी कितना हो गया 20 हो गया। तो pH is equal to अपने पास हो जाएगा pK और H plus is equal to क्या हो जाएगा, H plus is equal to हो जाएगा K के इक्वल। तो H plus ion की कंसंट्रेशन जो अपने को मिलेगी वो मिलेगी 1.8 point eight into ten to power minus five मिल जाएगी। तो कौन सा आंसर हो जाएगा, 1.8 point eight into ten to power minus five वाला आंसर हो जाएगा। The precipitation of CaF2 is obtained when the equal volume of the following solution are mixed और इसका KSP given है। प्रेसिपिटेशन के लिए जो आयोनिक प्रोडक्ट होना चाहिए वो किससे ज्यादा होना चाहिए, सोलिबिलिटी प्रोडक्ट के ज्यादा होना चाहिए, उससे बराबर होना चाहिए। बराबर होता है तो जस्ट प्रेसिपिटेशन स्टार्ट होता है। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो हम लिखते हैं CaF2, ये अपने पास सॉलिड था, किसमें कन्वर्ट होगा, Ca plus two plus two F minus में कन्वर्ट होगा। अगर इनके इनिशियल वॉल्यूम मिक्स्ड करेंगे तो क्या हो जाएगा, इनिशियल कंसंट्रेशन हाफ हो जाएगी। Q is equal to अपने पास हो जाएगा Ca plus two और ये हो गया F minus आयन का स्क्वायर। डियर स्टूडेंट्स, ऑप्शन देख के मेरे को लग रहा है कि प्रेसिपिटेशन होने के चांसेस सेकंड वाले में ज्यादा है, क्योंकि यहां कंसंट्रेशन देखना Q is equal to Ca plus two कितना हो गया, टेन टू पावर minus two divided by two, क्योंकि इक्वल वॉल्यूम मिक्स करेंगे तो कंसंट्रेशन इसकी क्या हो जाएगी, हाफ हो जाएगी। इसमें कितना हो जाएगा अपने पास ten to power minus three divided by two, इसका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो ये अपने पास Q is equal to आ जाएगा अपने पास one by eight into ten to power minus three और थ्री सिक्स और two eight, ten to power minus eight हो जाएगा। तो Q is equal to अपने पास one point two five into ten to power minus nine, और यहाँ पे क्या हो गया, Q is greater than KSP, Q is greater than KSP हो जाएगा तो हमारे पास क्या हो जाएगा, पीपीटी अपने पास फॉर्म हो जाएगा। तो कौन से केसेस में फॉर्म हो जाएगा, सेकंड वाले केसेस में अपने पास पीपीटी फॉर्म हो जाएगा। ओके, देखते हैं next. 1 cc of the 0.1 N HCl added to 99 cc solution of the NaCl. The pH of the resulting solution. HCl और NaCl को मिक्स कर रहे हैं, HCl plus NaCl. NaCl जो सॉल्ट है strong acid strong base salt होता है, पीएच के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा, बट HCl solution क्या हो जाएगा, डाइल्यूट हो जाएगा। HCl solution dilute हो जाएगा तो हम इसके लिए लगा सकते हैं N1 V1 बराबर N2 V2, ये कॉन्सेप्ट हम लगा सकते हैं। N1 starting का कितना है 0.1, V कितना हो गया 1 cc हो गया। N2 determine करना है, N2 determine कर लेते हैं। V2 कितना हो गया 99 और 1 cc 100 हो गया। तो N2 equal to अपने पास हो गया 10 to power minus three M, और HCl solution 10 to power minus three M है, तो पीएच अपने पास कितनी हो जाएगी डियर स्टूडेंट्स, पीएच अपने पास 3 हो जाएगी। तो कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, सेकंड वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट कैलकुलेट करते हैं। If pKb of the fluoride ion at 25 degree centigrade is 10.83, the ionization constant of the hydrofluoric acid. Dear students, HF hydrofluoric acid और F minus अपने पास क्या हो गए, कॉन्जुगेटेड, कॉन्जुगेटेड एसिड बेस हो गए। अगर कोई अपने पास कॉन्जुगेटेड एसिड बेस पेयर होता है तो इसके लिए अपने पास वैलिड होता है कि PK plus PKB equal to होता है PKW। तो अपने पास पीके इसका कैलकुलेट कर लेते हैं। अपने पास हाइड्रोफ्लोरिक एसिड के बारे में पूछा है, पीके प्लस पीकेबी, पीकेबी कितना गिवन है, 10.83 गिवन है, और ये कितना होता है केडब्ल्यू 14 होता है। तो यहाँ से अपने पास पीके कितना हो गया, अपने पास पीके हो गया 3.17 हो गया, 3.17 हो गया। अब के इक्वल टू क्या होता है, के इक्वल टू हो जाएगा अपने पास three point six point seven five into ten to power minus four हो जाएगा। ठीक है, तो ये अपने पास ये हो गया six point seven five into ten to power minus four हो जाएगा। Okay dear students, next calculate करते हैं। Next 13 question, the pH of 2 into ten to power minus four M H three X solution assuming the first dissociation 100% and second dissociation 50%. अगर H3X ionized होता है और ये 50% फर्स्ट आयोनाइजेशन कंप्लीट 100% होता है, H X two minus plus H plus, तो यहाँ से जो H plus ion available होते हैं ये H plus ion available हो जाएँगे 2 into ten to power minus four available हो जाएँगे। सेकेंड आयोनाइजेशन इसका H, H two, second ionization dear students फिर से देखिए एच टू एक्स है, अगर ये फर्स्ट आयोनाइजेशन 100% हो जाएगा तो ये बन जाएगा H two X minus plus H plus बनेगा। तो H plus ion जो अवेलेबल हो पाएँगे वो हो जाएँगे 2 into ten to power minus four available हो जाएँगे। सेकेंड आयोनाइजेशन ये एच टू एक्स माइनस है, ये जाएगा, सेकेंड आयोनाइजेशन इसका होगा, उसमें देखना एच एक्स माइनस टू बन जाएगा और H plus ion जो अवेलेबल हो जाएँगे 50% आयोनाइजेशन होगा तो ये ten to power minus four available हो जाएँगे। टोटल जो H plus ion आएँगे वो H plus ion आ जाएँगे 2 into ten to power minus four plus ten to power minus four. तो अपने पास ये हो जाएगा H plus ion is equal to 3 into ten to power minus four और पीएच जो अपने पास आएगी 4 माइनस लॉग 3, तो पीएच अपने पास हो जाएगी 4 माइनस लॉग 3 में 3.52 और अपने पास कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Okay next, 14, pH of 0.1 m solution of potassium propionate is 8. What is the pK of propionic acid? Propionic acid का pK calculate करना है। डियर स्टूडेंट्स, अपने पास CH3, CH2, COOK, propionic acid ऐसा सोल्ट हो गया जो कि किससे बना है? वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलकर बना है। वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलकर बना है, तो इसके लिए अपने पास H plus जो आयन अवेलेबल होते हैं, ये H plus ion available होते हैं under root K W into K divided by C available होते हैं। H plus कितने हो गए? टेन टू पावर माइनस एट हो गए। Kw कितना होता है? टेन टू पावर माइनस फोर्टीन होता है। K हमें कैलकुलेट करना है। C कितना हो गया? टेन टू पावर माइनस टू हो गया। डियर स्टूडेंट्स, इसे सोल्व करते हैं। Ten to power minus sixteen is equal to ten to power minus fourteen into K upon ten to power minus two हो जाएगा। यहां से K को सोल्व करते हैं तो K is equal to कितना हो जाएगा? टेन टू पावर माइनस फोर हो जाएगा। तो पीके कितना हो गया डियर स्टूडेंट्स? माइनस लॉगरिथम इसका ले लेंगे तो कितना हो जाएगा? 4 हो जाएगा। तो कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा? फर्स्ट वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। Okay, next, the KSP of magnesium hydroxide is 10 to power minus 12. Determine the limiting pH for the precipitation of 0.01 m solution in form of magnesium hydroxide. Dear students, अपने पास मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड ये जब आयोनाइज्ड होता है तो अपने पास आयोनाइज्ड हो जाएगा Mg plus two और two O H minus, Mg plus two और टू ओ एच माइनस। यहां प्रेसिपिटेशन के लिए Q is equal to, Q is equal to क्या होना चाहिए? KSP होना चाहिए। तो अपने पास Q is equal to हो गया Mg plus two और OH माइनस आयन का स्क्वायर हो जाएगा, OH माइनस आयन का स्क्वायर। Q अपने पास कितना लेना है? KSP के इक्वल लेना है, 1 into ten to power minus twelve. Mg plus two ion की कंसंट्रेशन कितनी दे रखी है? टेन टू पावर माइनस टू, तो OH माइनस आयन का स्क्वायर। तो यहां से OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन कितनी आ गई? OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन आ गई टेन टू पावर माइनस फाइव। तो POH अपने पास कितनी हो गई? POH is equal to अपने पास 5 हो जाएगी। तो पीएच अपने पास pH plus POH is equal to 14 होता है, तो अपने पास पीएच कितनी हो जाएगी? 9।
9 वो लिमिटिंग पीएच होगी जहां जिसके बाद अब प्रेसिपिटेट क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। तो लिमिटिंग पीएच कितनी हो जाएगी, 9 पीएच हो जाएगी। Okay Dear students, zero two point five ml of weak monobasic acid base, monoacidic base, Kb equal to 1 into 10 to power minus 5 minus 12 at 25 degree centigrade. Minus 12 आप यहां लिख सकते हैं minus 12 is titrated with 2 into 10 2 by 15 m HCl in water at 25 degree centigrade. The concentration of H plus ion at the equivalent point. Dear students, कोई भी मोनो एसिडिक बेस है, मींस वीक बेस है BOH, इस वीक बेस BOH की रिएक्शन आप HCl के साथ करवा रहे हैं। HCl के साथ करवाएंगे तो ये BCl बन जाएगा प्लस H2O बन जाएगा। इक्विवेलेंट पॉइंट का मीनिंग ये होता है कि दोनों के इक्विवेलेंट इक्वल हो जाना। इनिशियल इक्विवेलेंट जो अपने पास है इसका हो जाएगा two by five, two point five into two by five. इसका इनिशियल मिली इक्विवेलेंट है two by fifteen into V dash, V हो जाएगा, और ये इनिशियली जीरो और जीरो हो जाएगा। फाइनल जो अपने पास बन जाएगा, फाइनल, फाइनल इसका भी जीरो हो जाएगा, इसका भी जीरो हो जाएगा। फाइनल ये बनेगा two point five into two by five, ये बन जाएंगे इक्विवेलेंट। इसका भी बन जाएगा two point five into two by five. Water है ये तो सॉल्यूशन को डाइल्यूट करने के काम आएगा। इक्विवेलेंट पॉइंट पे इन दोनों की इक्विवेलेंट क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। जब इन दोनों के इक्विवेलेंट इक्वल होंगे तो V की वैल्यू अपने पास कितनी आ जाएगी, ये 2.5 V है, तो हमें यहां से ये V और ये V, 2 से 2 कैंसिल, 5 से कितना हो गया, ये 3 हो गया, तो V अपने पास 7.5 ml हो जाएगा। डियर स्टूडेंट्स, यहां हमें इक्विवेलेंट से क्या कैलकुलेट करनी है, कंसंट्रेशन कैलकुलेट करनी है। तो 2.5 into two by five is equal to N into V कितना लिख दूंगा, 2.5 ml इसका है, 2.5 ml, 7.5 ml इसका है, टोटल कितना हो जाएगा, 10 ml हो जाएगा। इससे हमने सोल्व किया तो अपने पास कितना हो गया, ये अपने पास n is equal to कितना आ जाएगा, n is equal to अपने पास इसे कैंसिल आउट कर देते हैं तो 2.5 से 2 कैंसिल आउट हुआ, 2 से 2 कैंसिल आउट हुआ, 0.1 m होगी। ये अपने पास जो सोल्ट बना है इसकी कंसंट्रेशन 0.1 m हो गई। ओके डियर स्टूडेंट्स, अब इस सोल्ट के लिए हम कैलकुलेट करते हैं। इस सोल्ट के लिए Kh is equal to कितना हो गया, equilibrium constant Kw upon Kb हो जाएगा। तो Kw कितना है, ten to power minus fourteen, और Kb कितना गिवन है अपने पास, Kb given है ten to power minus twelve, ten to power minus twelve given है तो ये ten to power minus two आ गया, और ten to power minus two आ गया इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू काफी हाई हो गई। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू हाई हो गई तो हम क्या कैलकुलेट करने, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना सकते हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन में अपने पास KH equal to होता है, KH is equal to होता है अपने पास C alpha square upon one minus alpha, C alpha square. ये हो गया ten to power minus two, ये zero point one alpha square upon one minus alpha. यहां से हम अल्फा कैलकुलेट करते हैं तो अपने पास अल्फा is equal to अपने पास आ जाएगा alpha equal to zero point two seven. Quadratic equation को सोल्व करते हैं, alpha is equal to zero point two seven आ जाएगा। तो अपने पास H plus is equal to क्या होता है, H concentration of H plus, H plus is equal to हो जाता है C alpha. तो H plus is equal to अपने पास हो जाएगा C alpha का मतलब C कितना आया है 0.1 m, alpha कितना हो गया 0.27। तो ये अपने पास H plus ion की कंसंट्रेशन होगी वो हो जाएगी 2.7 point seven into ten to power minus two. तो कौन सा ऑप्शन है, 2.7 point seven into ten to power minus two. Fourth option अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Okay dear students, which of the following is most soluble? Dear students, solubility calculate करनी है तो इन सब के लिए हमें क्या कैलकुलेट करना चाहिए, S calculate करना चाहिए। इसका KSP equal to अपने पास होता है KSP equal to one eight S five, इसका KSP equal to S square और इसका KSP equal to S square और इसका KSP is equal to four S cube. यहां से हम कैलकुलेट करते हैं, इसके लिए S calculate करते हैं तो S की वैल्यू नियर अबाउट अपने पास कितनी आ जाएगी, सेवन का अंडररूट हो जाएगा two point six into ten to power minus eight. और ये वाली सारी वैल्यू क्या आ रही है, कम आ रही है। जैसे ये वाली वैल्यू चेक करते हैं तो अपने पास ten to power minus thirty seven, fifty one, seventy काफी कम है। तो सोल्यूबिलिटी में मोस्ट सोल्यूबल, जिसकी सोल्यूबिलिटी मैक्सिमम आ जाएगी वो क्या हो जाएगा, मोस्ट सोल्यूबल सब्सटेंस अपने पास हो जाएगा। Okay dear students, next, pH of an aqueous of a dilute acid is 5. Calculate the number of hydroxide ion in per ml of the solution. Hydroxide ion की नंबर कैलकुलेट करनी है। pH equal to 5 है तो pH is equal to 5 है तो अपने पास pOH कितना हो गया, pOH is equal to अपने पास 9 हो गया। और concentration of OH minus ion ये अपने पास हो गया ten to power minus nine. ये OH माइनस आयन की concentration ten to power minus nine हो जाएगी। अब यहां से कंसंट्रेशन OH माइनस आयन की, तो अपने पास हाइड्रोक्साइड आयन की concentration ten to power minus nine हो गई। कंसंट्रेशन is equal to होता है मोल अपॉन वॉल्यूम। वॉल्यूम कितना दे रखा है, वॉल्यूम किसमें होना चाहिए, लीटर में होना चाहिए। तो ten to power minus nine is equal to mole upon volume कितना, वन डिवाइडेड बाई थाउजेंड। तो अपने पास यहां मोल हो गया ten to power minus twelve और इससे नंबर कैलकुलेट करना है, number of OH minus ion, number of OH minus ion, तो ये हो जाएगा ten to power minus twelve into six point zero two into ten to power twenty three. यहां से कैलकुलेट करेंगे तो six point zero two into ten to power कितना हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री, इलेवन आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, अपने पास फर्स्ट वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। Okay dear students, next calculate करते हैं। The solubility product of AgI at 25 degree centigrade is 1 into 10 to power minus 16. The solubility of AgI in 10 to power minus 4 and KI solution at 25 degree centigrade. तो डियर स्टूडेंट्स, अपने पास AgI की सोल्यूबिलिटी KI में कैलकुलेट करनी है। कॉमन आयन इफेक्ट लग रहा है तो अपने पास AgI है, ये किसमें डिसोसिएट होगा, ये डिसोसिएट होगा Ag plus plus क्या हो जाएगा, I minus हो जाएगा। और अपने पास जो KI हो गया वो क्या हो गया, K plus plus I minus हो जाएगा। जो कॉमन आयन आएगा वो किससे आ जाएगा, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट से आ जाएगा। तो अपने पास Ksp हो जाएगा वो किसके इक्वल हो जाएगा, Ag plus और I माइनस आयन की प्रोडक्ट के इक्वल हो जाएगा। तो Ksp तो अपने पास 1 into ten to power minus sixteen is equal to कितना हो गया, Ag प्लस आयन जितना होगा कंसेंट्रेशन सॉल्युबिलिटी उतनी आएगी, I माइनस कितना हो गया टेन टू पावर माइनस फोर, तो Ag प्लस आयन है उसकी कंसेंट्रेशन हो जाएगी अपने पास 1 into ten to power minus twelve, और अपने पास कौन सा हो जाएगा 1 into ten to power minus twelve. Third option अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Next, A solution of weak acid HA containing 0.01 mole of acid per liter solution has pH 4. The percentage degree of ionization of acid and the ionization constant of acid respectively. कोई भी वीक एसिड है जिसकी कंसंट्रेशन 0.01 m है, वीक एसिड के लिए H plus is equal to होता है, वो अपने को पता है H plus is equal to C alpha होता है। H plus is equal to C alpha. H plus कितना हो गया ten to power minus four, C कितना हो गया J ten to power minus two, तो अल्फा इज इक्वल टू हो गया वो अपने पास 0.01। परसेंटेज में बात करते हैं तो अल्फा इज इक्वल टू कितना हो गया वन परसेंटेज हो गया, तो अल्फा तो वन परसेंटेज आ रहा है। और K इज इक्वल टू क्या होता है उसके लिए, K is equal to C alpha square होता है। तो K is equal to C तो कितना हो गया ten to power minus two, alpha कितना हो गया टेन टू पावर माइनस टू का स्क्वायर, तो ये अपने पास कितना हो गया K is equal to ten to power minus six हो गया। ये ten to power minus six, one percent और टेन टू पावर माइनस सिक्स, कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट कैलकुलेट करते हैं। तो देखिए pH of a mixture of 0.01 HCl and 1 m CH3COH solution is approximately। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ HCl स्ट्रॉन्ग एसिड है, HCl is equal to H plus plus Cl minus और CH3COH ionized होगा, CH3COH, CH3COO minus plus H plus. Common ion effect है, कॉमन आयन इफेक्ट में इसका K है वो ten to power minus ten to power minus five M. जो H plus ion CH3COH से अवेलेबल होंगे वो H plus आयन बहुत कम होंगे। तो H plus आयन मेनली किससे प्रेजेंट होंगे, मेनली किससे आएंगे, HCl से आएंगे। HCl की कंसंट्रेशन कितनी हो गई, तो H plus आयन की कंसंट्रेशन हो जाएगी वो ten to power minus two हो जाएगी, और pH is equal to अपने पास कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। तो pH 2 हो गया तो आंसर कितना हो जाएगा, आंसर 2 हो जाएगा। Okay dear students, next, which one is the following statement is correct? pH of 10 to power minus 8 m HCl solution, 10 to power minus 8 m HCl solution है, HCl solution की pH 8 होगी, स्टेटमेंट कैसा हो गया, इनकरेक्ट हो गया। वेरी डाइल्यूट सॉल्यूशन हो गया 10 to power minus 8 m HCl, very dilute solution है तो इससे जो वाटर से H plus आए वो H plus भी काउंट होते हैं, तो यहाँ पे टोटल H plus अपने पास आते हैं 10 to power minus 8 plus near about 10 to power minus 7, तो यहां से पीएच जो अपने पास आती है वो 6.98 आती है। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। Conjugated base of H two P O four minus, conjugated base, conjugated base की बात करते हैं तो कॉन्जुगेटेड बेस इसका क्या हो गया, ये एसिड का काम करना चाहिए। H two P O four minus का जो कॉन्जुगेटेड बेस होगा वो होगा H P O four minus two, तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो गया, इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। pH of 0.1 m NaCl solution, 0.1 m NaCl, NaCl है strong acid strong base salt है, strong acid strong base salt की पीएच होती है वो 7 होती है, यानी pH is equal to one by two pKw होती है, तो पीएच कितनी आ जाएगी, 7 आ जाएगी। ये स्टेटमेंट कैसा हो गया, करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। ये statement ionization of water increases with decreases in temperature, जो H2O का आयोनाइजेशन होता है, H2O का आयोनाइजेशन टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो एंडोथर्मिक प्रोसेस होता है और H2O का आयोनाइजेशन इंक्रीज होता है, और इसने लिखा है डिक्रीज, तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तो कौन सा स्टेटमेंट सही हो गया, ये वाला स्टेटमेंट सही हो गया। Okay students, next, next 50 ml solution containing 10 to power minus 3 mole of Ag plus is mixed with the 50 ml of a 0.1 m HCl solution. How much Ag plus remain in the solution? Ag plus. These students, अपने पास यहाँ Ag plus और Cl माइनस आपस में रिएक्ट करके क्या बना रहे होंगे, AgCl बना रहे होंगे। और इसके लिए इक्विलिब्रियम कांस्टेंट आपके लिए इसके लिए हो जाएगा K is equal to 1 upon KSP. 1 upon KSP means 10 to power 10. Equilibrium constant की वैल्यू काफी ज्यादा होगी। अगर इसके इनिशियल, इनिशियल मिलीमोल की बात करें, अगर इसका इनिशियल मिलीमोल देखें तो इसका कितना मिलीमोल हो गया, 1 मिलीमोल हो गया, 10 टू पावर माइनस थ्री 1 मिलीमोल हो गया। डी स्टूडेंट्स इसके कितने मिलीमोल हो गए, 0.1। इसके मिलीमोल की बात करते हैं तो 0.1 is equal to 0.1 is equal to mole upon volume कितना हो गया, वॉल्यूम अपने पास 50 एम एल हो गया। तो कितने मिलीमोल हो गए, 5 मिलीमोल हो गए। इसका स्टार्टिंग में 0 हो गया। लिमिटिंग रिएजेंट से सोल्व करते हैं तो फाइनली इसका 0 हो जाएगा, इसका 4 हो जाएगा और इसका कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। के की वैल्यू बहुत ज्यादा है तो मैं माइनस किस साइड से कर सकता हूं, इस साइड से, माइनस एक्स प्लस एक्स और ये कितना हो गया, प्लस एक्स, और एक्स क्या हो जाएगा, नेग्लिजिबल हो जाएगा, मींस 1 इज ग्रेटर ग्रेटर देन क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। अब भी क्या होगा, केएसपी है वो अभी भी Ag प्लस की कंसंट्रेशन और Cl माइनस आयन की कंसंट्रेशन के प्रोडक्ट के इक्वल हो गया। 10 टू पावर माइनस कितना हो गया, ये हो गया 10 टू पावर माइनस टेन, ये हो गया अपने पास 10 टू पावर माइनस टेन हो गया। और Ag प्लस आयन की कंसंट्रेशन कैलकुलेट करनी है, Cl माइनस आयन की कंसंट्रेशन कितनी होगी, 4 तो मिलीमोल है, ये तो नेग्लिजिबल हो गया, तो 4 डिवाइडेड बाई टोटल वॉल्यूम कितना हो गया, 50 और 50 100, ये 100 एम एल हो गया। ये मिलीमोल है, ये एम एल में लिख देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी। तो Ag प्लस आयन की कंसंट्रेशन अपने पास जो रिमेनिंग रहेगी वो हो जाएगी अपने पास कितना हो गया, हाँ, one by four into ten to power minus eight, और अपने पास Ag प्लस आयन की कंसंट्रेशन हो जाएगी 2.5 point five into ten to power minus nine M. है क्या ऐसा ऑप्शन, 2.5 point five into ten to power minus nine M. कितना ऑप्शन हो जाएगा, फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ओके, देखते हैं next. 24, which of the following equation must be used for the exact calculation of H plus in an aqueous solution of HCl, any concentration of HCl? Dear students, HCl ionized होगा तो HCl 100% ionized होगा, H plus plus Cl minus ion की कंसंट्रेशन के इक्वल होगा।
H2O ionised होगा तो H2O इस तरह से आयोनाइज्ड होगा, H3O plus plus OH minus. यहां जो अपने पास H plus की टोटल H plus आएंगे, यहां से जो H plus आएंगे वो H plus हो जाएंगे, वो होंगे अपने पास Kw upon concentration of OH minus. Total जो H plus आयन होंगे वो H plus आयन होंगे, टोटल जो H plus आयन वो H plus of HCl plus क्या होंगे, H plus of H2O के इक्वल होंगे। तो अपने पास टोटल H plus आयन की कंसंट्रेशन कितनी होगी, H plus is equal to अपने पास C कंसंट्रेशन, HCl की कंसंट्रेशन कितनी है, CHCl, तो कितना हो जाएगा CHCl plus H plus से जो H2 आएंगे वो हो जाएंगे अपने पास Kw upon OH minus, Kw upon OH minus इसके इक्वल हो जाएंगे। तो टोटल H प्लस क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे। कौन सा फॉर्मूला करेक्ट है, थर्ड वाला अपने पास करेक्ट हो जाएगा। Next, pH of 0.1 m HCOH solution. Dear student, HCOH है वो अपने पास कैसा हो गया, वीक एसिड हो गया। कैसा एसिड हो गया, वीक एसिड हो गया। वीक एसिड के लिए अपने पास H प्लस आयन की जो कंसंट्रेशन होती है, H प्लस आयन की कंसंट्रेशन होती है अंडर रूट Ka into C हो जाएगा। तो H प्लस आयन की कंसंट्रेशन Ka कितना हो गया, Ka अपने पास 1.4 into ten to power minus four हो गया, इंटू C कितना हो गया, ten to power minus two हो गया। तो ये अपने पास H प्लस की कंसंट्रेशन हो जाएगी, H प्लस है वो H प्लस हो गया अपने पास 1.4 की power one by two into ten to power minus three हो जाएगा। तो pH is equal to अपने पास कितना हो जाएगा, 3 minus one by two of log 1.4, और इसको अगर सोल्व करते हैं तो 3 माइनस थ्री माइनस दिस हो जाएगा, लॉग 1.4 की वैल्यू रखेंगे तो ये 2.926 एग्जैक्ट अपने पास आंसर आ जाएगा। तो कौन सा आंसर हो जाएगा, फर्स्ट वाला अपने पास आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट चेक करते हैं। pH of the mixture having 0.1 m NH4OH and 0.1 m NH4Cl is equal to equal to pKw minus pKb. If 1 m NH4OH and 1 m ammonium sulfate are taken, the pH will be. Dear students, ये अपने पास बफर सॉल्यूशन हो गया। बफर सॉल्यूशन किसका हो गया, NH4OH और इसके कॉन्जुगेटेड NH4 प्लस का। कैसा बफर सॉल्यूशन है, बेसिक बफर सॉल्यूशन है। क्या हो गया, basic buffer solution. Basic buffer solution के लिए pOH is equal to pKb plus log salt upon Log salt upon base, log salt upon base. तो यहाँ अपने पास pOH is equal to क्या आ गया, pKb plus log salt और बेस की कंसंट्रेशन कितनी है 0.1, और ये भी कितना हो गया 0.1 m हो गया। तो यहाँ पे अपने पास 0.1 m हो गया। तो pOH is equal to क्या हो गया, pKb होना भी चाहिए, और pH is equal to होता है pH is equal to pKw minus pKb। पहला वाला स्टेटमेंट अपने पास करेक्ट हो रहा है। सेकंड वाले में देखना अपने पास लिखा हुआ है NH4OH 0.1 M है, तो NH4 plus कितना हो जाएगा NH4, ये 0.1 M है, इससे कितना मिलेगा 2 टाइम ऑफ NH4 plus मिलेगा, ये 0.2 M हो जाएगा। तो अपने पास pOH is equal to होगा pKb plus log salt कितना हो गया 0.2, एसिड कितना हो, बेस कितना हो गया 0.1। तो pOH is equal to अपने पास हो जाएगा pKb plus log 2 हो जाएगा, ठीक है। तो pH is equal to क्या हो जाएगा, pH is equal to pKw minus pKb minus log 2 अपने पास ऑप्शन हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है, अपने पास फोर्थ वाला ऑप्शन मैच हो रहा है। तो 26 का कौन सा हो जाएगा, अपने पास फोर्थ हो जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट बात करते हैं। The self ionization constant of the pure formic acid K is equal to this has estimated 10 to power minus 6 at room temperature. The density of the formic acid is this. What is the percentage of formic acid molecule convert into the formate ion? ये हमें कैलकुलेट करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या कैलकुलेट करना चाहते हैं, ये फॉर्मिक एसिड है HCOOH, इसका सेल्फ आयोनाइजेशन होता है तो ये बना लेता है HCOOH2 plus और बन जाएगा HCOO minus. इसके लिए अपने को K की वैल्यू गिवन है वो 10 टू पावर माइनस सिक्स गिवन है। 10 टू पावर माइनस सिक्स गिवन है मींस इसकी कंसंट्रेशन और इसकी कंसंट्रेशन इक्वल रहेगी, तो इसकी कंसंट्रेशन 10 टू पावर माइनस थ्री होगी, इसकी कंसंट्रेशन भी 10 टू पावर माइनस थ्री होगी। मोलैरिटी फॉर्मिक एसिड की कैलकुलेट करना है तो molarity M is equal to होता है mole upon volume, mole upon volume, और वॉल्यूम किसमें होना चाहिए, लीटर में होना चाहिए। फॉर्मिक एसिड की डेंसिटी गिवन है तो क्या हम उसकी मोलैरिटी कैलकुलेट कर सकते हैं क्या? बिल्कुल, किसी की भी डेंसिटी गिवन हो तो मोलैरिटी कैलकुलेट कर सकते हैं। M is equal to क्या होता है अपने पास, डीवी होता है। M is equal to D कितना हो गया अपने पास, <clears throat> D दे रखा है 1.15 ग्राम और V कितना ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। और कितना सेंटीमीटर क्यूब ले लेता हूं मैं, 1000 सेंटीमीटर क्यूब ले लेता हूं। सेंटीमीटर कैंसिल, तो अपने पास कितना हो गया molar, molarity one one five zero divided by forty six. Volume कितना ले लिया, 1 लीटर आ गया। तो इसकी मोलरिटी कितनी, तो इसकी मोलरिटी अपने पास कितनी होगी, इसकी मोलरिटी अपने पास होगी 25 एम। इसकी मोलरिटी अपने पास 25 एम होगी। अब मोलरिटी 25 एम है तो HCO माइनस है वो कितना होगा, HCOO minus, HCO minus H two plus, ये ten to power minus three M होगा। और ये किसके इक्वल होगा, C अल्फा के इक्वल होगा। तो ten to power minus three is equal to C कितना हो गया, 25 और अल्फा। तो अल्फा इज इक्वल टू अपने पास कितना हो गया, अल्फा इज इक्वल टू अपने पास, अ, four into ten to power minus five. हमें क्या कैलकुलेट करना है, परसेंटेज कैलकुलेट करना है। तो अपने पास कितना हो जाएगा, alpha is equal to four into ten to power minus three percentage, मतलब कितना हो गया zero point zero point zero zero four percent. तो कितना परसेंटेज हो जाएगा अपने पास, zero point zero zero four percent. कौन सा आंसर आ जाएगा, फोर्थ वाला अपने पास आंसर आ जाएगा। Okay dear students, next 28 number, pH of an aqueous solution of NaOH is 12. Calculate the mass of NaOH in 1 liter of solution at 29 298 Kelvin. Dear students, NaOH के लिए POH, pH given है, pH कितनी है 12, तो POH कितनी हो जाएगी, POH अपने पास 2 हो जाएगी। और, और NaOH की POH 2 हो गई तो NaOH की कंसंट्रेशन कितनी हो गई, NaOH की कंसंट्रेशन हो गई ten to power minus two M. अब कंसंट्रेशन मतलब मोलैरिटी हो गई, तो M इज इक्वल टू होता है W upon M W into V किस में होना चाहिए, लीटर में होना चाहिए। तो ten to power minus two is equal to W कितना है, कैलकुलेट करना है। NaOH का मोलर मास 40 हो गया और कितना लीटर दे रखा है, 1 लीटर सॉल्यूशन में इंटू 1, तो W इज इक्वल टू कितना हो गया, 0.4 ग्राम अपने पास आंसर हो जाएगा। 0.4 ग्राम कौन सा ऑप्शन है, फर्स्ट वाला ऑप्शन हो गया 0.4 gram. Okay students, next, what is the pK of weak acid whose 0.1 M solution is pH 4। कोई भी वीक एसिड है तो वीक एसिड के लिए अपने पास वीक एसिड के लिए H प्लस आयन की जो कंसंट्रेशन होती है वो H प्लस आयन की कंसंट्रेशन होती है अंडर रूट Ka into C होती है, अंडर रूट Ka into C होती है। और अपने पास यहाँ पे H प्लस कितना हो गया, H plus ten to power minus four हो गया।
और K कैलकुलेट करना है, और ये अपने पास C कितना हो गया, 0.1 m हो गया। यहां से सोल्व करें तो 10 to power minus eight is equal to K into zero point one, तो K is equal to कितना हो गया, 10 टू पावर माइनस सेवन आ गया। और P K इक्वल टू कितना हो जाएगा, P K is equal to seven हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, सेकंड वाला ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट चेक करते हैं, calculate the percentage of hydrolysis in 0.01 m aqueous solution of NaOCN। Dear students, अपने पास ये NaOCN लिखा है, इसका ये सोल्ट है अपने पास Na plus plus OCN minus, ये अपने पास सोल्ट हो गया। अपने पास यहाँ पे डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस, इसके लिए अपने पास KH जो होता है वो होता है C अल्फा स्क्वायर, और अल्फा इज इक्वल टू अपने पास हो जाएगा under root K H upon C, और KH बराबर होता है K W upon K W upon K into C होता है। डी स्टूडेंट्स, यहां अपने पास इसका K नहीं गिवन है, ये कॉन्जुगेटेड एसिड बेस है, कॉन्जुगेटेड, और इसका क्या है, Kb गिवन है। हमें पता है इसके लिए K और इसके लिए Kb, Ka into Kb का जो प्रोडक्ट जो होता है वो 10 टू पावर माइनस फोर्टीन होगा। तो K हमें कैलकुलेट करना है, Kb हमें किसका गिवन है, OCN minus का, 10 टू पावर माइनस टेन हो गया into ten to power minus fourteen, तो K इक्वल टू कितना आ गया अपने पास, 10 टू पावर माइनस फोर हो गया। अब इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं, तो अल्फा इज इक्वल टू अपने पास कितना आ जाएगा, 10 to power minus fourteen upon ten to power minus four into ten to power minus two, यहां से ten to power minus two, ये सिक्स और ये फोर से ये हो गया अपने पास टेन और ये हो गया माइनस एट, तो अल्फा इज इक्वल टू अपने पास हो गया ten to power minus four. अपने को पूछा है परसेंटेज हाइड्रोलिसिस, परसेंटेज का मतलब कितने से मल्टीप्लाई कर दूं, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो ये कितना हो जाएगा, alpha is equal to zero point zero one percentage. तो कौन सा आंसर है zero point zero one percentage, अपने पास सेकंड वाला ऑप्शन हो जाएगा zero point zero one percentage. Next अपन बातचीत करते हैं तो स्टूडेंट्स, सेक्शन बी में डिस्कस करते हैं। First question, one litre saturated solution contain AgSCN and AgBr. Calculate the ratio of concentration of AgCN and AgBr in the solution. Dear students, ये simultaneous solubility calculate करनी है, दोनों एक ही कंटेनर में प्रेजेंट है। AgSCN है, AgSCN है, सॉलिड होगा, इस तरह से आयनाइज्ड हो जाएगा, Ag plus plus SCN minus. अपने पास AgBr है, वो इस तरह से आयनाइज्ड हो जाएगा, Ag plus plus Br minus. ये इसके लिए अपने पास KSP1 मान लेते हैं और KSP1 given है 1 into ten to power minus twelve. KSP2 अपने पास गिवन है 5 into ten to power minus thirteen. Dear students, अगर हम यहां डिस्कस करते हैं तो KSP1 upon KSP2 ये किसके बराबर होगा? ये हो जाएगा Ag plus और क्या हो गया SCN minus upon Ag plus और क्या हो जाएगा Br minus ion की कंसंट्रेशन के इक्वल होगा। Ag plus से Ag plus क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा। तो अपने पास क्या आ जाएगा? 10 to 1, 1 into ten to power minus twelve is equal to क्या हो गया SCN minus, SCN minus upon अपने पास ये हो गया five into ten to power minus thirteen is equal to अपने पास हो गया अपॉन बी आर माइनस। इन दोनों की कंसंट्रेशन हमें का रेशियो पूछा है। कंसंट्रेशन का रेशियो कितना हो जाएगा? ये कैंसिल आउट हुआ तो ये ten to power minus one means S C N minus upon B R minus. इनकी कंसंट्रेशन का रेशियो हमें मिल रहा है, वो कितना मिल रहा है? टेन जाएगा पर टेन डिवाइडेड बाई टू कितना हो जाएगा? टेन डिवाइडेड बाई फाइव कितना हो जाएगा? टू हमें मिल जाएगा। तो सही करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा? टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं। KSP of the copper hydroxide is 5 into 10 to power minus 16. The pH of the saturated solution of copper hydroxide. pH copper hydroxide जो है अपने पास इस तरह से आयोनाइज्ड होगा। ये कॉपर हाइड्रोक्साइड सॉलिड है, ये क्या बनाएगा अपने पास Cu plus two plus two O H का माइनस। इसकी सोल्यूबिलिटी होगी वो डैश सॉलिड है तो ये S आएगा और ये टू एस आएगा। तो OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन होगी वो किसके इक्वल होगी, टू एस के इक्वल हो जाएगी। तो हम ये कह सकते हैं इसके लिए Ksp is equal to होता है वो अपने पास होता है फोर एस क्यूब, और Ksp कितना हो गया five into ten to power minus sixteen is equal to four S cube. यहां से S को हम सोल्व करते हैं तो ये हो गया five by four S cube equal to five by four into ten to power minus sixteen. ये हो गया फोर से इसे कैंसिल आउट किया one point two five, S cube बराबर हो गया one twenty five into ten to power minus eighteen. तो अपने पास S is equal to आ गया five into ten to power minus six, but OH minus ion की कंसंट्रेशन होगी वो टू एस के इक्वल हो जाएगी। तो टू एस के इक्वल होगी तो कितना हो गया two into five into ten to power minus six हो गया। तो OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन होगी वो टेन टू पावर माइनस फाइव होगी। तो पीओएच कितनी हो जाएगी, पीओएच अपने पास फाइव हो जाएगी। तो पीएच अपने पास कितनी हो जाएगी, पीएच फोर्टीन माइनस फाइव कितना हो जाएगा, फोर्टीन माइनस फाइव नाइन हो जाएगा। तो पीएच का अपने पास आंसर कितना हो जाएगा, नाइन इसका आंसर हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं। अच्छा, what is the lowest pH at which ZnS can be precipitated from the solution of 0.1 m ZnCl2 and 0.1 m H2S? ऐसा सॉल्यूशन है जिसमें 0.01 m ZnCl2 है और 0.1 m H2S है, तो ये सॉल्यूशन है वो सल्फाइड के फॉर्म में प्रेसिपिटेट होगा। तो सल्फाइड के फॉर्म में प्रेसिपिटेट होगा तो अपने पास Zn sulphide के लिए ZnS is equal to अपने पास हो गया Zn plus two plus S minus two, और प्रेसिपिटेशन स्टार्ट होने के लिए Q is equal to क्या होना चाहिए, Ksp होना चाहिए। और Q अपने पास हो गया कंसंट्रेशन ऑफ Zn plus two और क्या हो गया S minus two concentration. अब Ksp कितना है, ten to power minus twenty three is equal to Zn plus two कितना हो गया, Zn plus two ten to power Ten to power minus two, ten to power minus two, ten to power minus two, S minus two हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो S माइनस टू की कंसंट्रेशन कितनी होनी चाहिए? Ten to power minus twenty one होनी चाहिए। अब S माइनस टू कहां से अवेलेबल होंगे? H two S से अवेलेबल होंगे। तो H two S जो आयोनाइज्ड होता है इस तरह से आयोनाइज्ड होता है, H two S is equal to two H plus plus S minus two, और इसके लिए K is equal to क्या हो जाएगा? K A one into K A two हो जाएगा। और ये H two S के लिए K equal to हो गया अपने पास H plus ion की कंसंट्रेशन का square S minus two upon क्या हो जाएगा? H two S हो जाएगा। तो K equal to अपने पास हो गया 15 और 7 कितना हो गया? Ten to power minus twenty two is equal to H plus का स्क्वायर जो हमें कैलकुलेट करना है, S minus two कितना हो गया? Ten to power minus twenty one upon H two S कितना हो गया? Ten to power minus one. यहां से ट्वेंटी वन को कैंसिल आउट किया तो ten to power minus one means H plus ion की कंसंट्रेशन, H plus ion की कंसंट्रेशन है, H plus square हो गया वो ten to power minus two हो गया, और H plus ion की कंसंट्रेशन होगी वो कितनी हो गई? वन हो गई। H plus ion की कंसंट्रेशन कितनी होगी? वन हो गई। तो pH कितनी हो जाएगी? pH ten to power minus one हो गई, H plus ion की ten to power minus one, तो pH कितनी हो जाएगी? pH अपने पास वन आ जाएगी। तो ये वन pH पे प्रेसिपिटेशन स्टार्ट कर देगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, वन pH पे प्रेसिपिटेशन स्टार्ट कर देगा। नेक्स्ट चेक करते हैं। अच्छा, 1 gram sample of weak acid HA, molar mass 80, dissolved in H2 and volume of solution made up to 60 ml and titrated with 0.25 NaOH. When half of the acid is neutralized, the pH is found be 5 and the, the equivalent point equivalent point 40 ml of the same NaOH used and the pH of solution is found be 9. Calculate the percentage purity of the sample. Dear students, देखो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। HA है किसके साथ रिएक्ट कर रहा है? NaOH के साथ टाइट्रेटेड हो रहा है। NaOH के साथ टाइट्रेटेड होता है तो क्या बनाएगा? Na बनाएगा, एक सोल्ट बना देगा प्लस H2O बनाएगा। हाफ ऑफ इक्विवेलेंट पॉइंट, इसका मान लेते हैं एक्स अपॉन 1 ग्राम में से एक्स ग्राम ये प्योर है, तो एक्स अपॉन 80 मोल हो गया ये स्टार्टिंग में, और ये डैश ये जीरो और zero. Half of equivalent point पे जो कंसन इक्विवेलेंट है, हाफ ऑफ इक्विवेलेंट पॉइंट पे HA और एन ए ए के इक्विवेलेंट क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो उस टाइम अपने पास पीएच इक्वल टू कितना दे रखा है, at this time pH equal to अपने पास दे रखा है, pH इज इक्वल टू अपने पास हो जाएगा पीके। तो मींस अपने पास पीके की वैल्यू कितनी गिवन है, पीके की वैल्यू टेन टू पावर माइनस फाइव हो गई। पीके कितना हो गया अपने पास, पीके अपना पास हो जाएगा वो फाइव हो जाएगा, और के कितना हो गया टेन टू पावर माइनस फाइव हो जाएगा। पीके अपने पास फाइव हो जाएगा। जब इक्विवेलेंट पॉइंट आएगा तो कंप्लीट एसिड क्या हो जाएगा, न्यूट्रलाइज्ड हो जाएगा। कंप्लीट एसिड न्यूट्रलाइज हो जाएगा तो सॉल्ट के मोल कितने बन जाएंगे, एक्स अपॉन एटी बन जाएंगे। सॉल्ट के मोल एक्स अपॉन एटी बन जाएंगे। ओके डियर स्टूडेंट्स, अब यहां से हम कैलकुलेट करते हैं पीएच कितनी हो रही है, नाइन, और सॉल्ट के लिए H प्लस जो आएगा वो H plus is equal to ऐसा सॉल्ट बनेगा जिसमें क्या है, वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस। तो ऐसे सॉल्ट के लिए हम कह सकते हैं कि H plus is equal to under root K W into K A into upon C. तो यहां से H प्लस आयन है वो अपने पास कितना है, ten to power minus nine, ten to power minus nine H plus ion हो गया इज इक्वल टू के डब्ल्यू कितना हो गया, ten to power minus fourteen, K ten to power minus five upon C calculate कर सकते हैं। ये टेन टू पावर माइनस एटीन हो गया तो C is equal to eighteen, fourteen और फाइव नाइनटीन, C is equal to अपने पास आ गया जीरो पॉइंट वन एम। और C क्या हो जाएगा, mole upon volume. C is equal to क्या हो जाएगा, mole upon volume. C is equal to mole upon volume. और C कितना हो गया, zero point one is equal to mole कितना है सॉल्ट की कंसंट्रेशन में, मोल कितना है एक्स बाई एटी, और अपने पास वॉल्यूम कितना हो गया फोर्टी एम एल तो इसका था और सिक्सटी एम एल यूटिलाइज हो गया, फोर्टी एम एल और सिक्सटी एम एल इसका था, तो कितना हो गया टोटल हंड्रेड, हंड्रेड डिवाइडेड बाई थाउजेंड, हंड्रेड डिवाइडेड बाई थाउजेंड, तो ये जीरो कैंसिल आउट हो गए, एक्स इज इक्वल टू कितना हो गया, एक्स इज इक्वल टू जीरो पॉइंट एट ग्राम हो गया। तो परसेंटेज प्योरिटी कितनी हो जाएगी, परसेंटेज प्योरिटी अपने पास हो जाएगी zero point eight upon one multiply by hundred. कितना परसेंटेज प्योरिटी आ जाएगी, अस्सी परसेंट अपने पास परसेंटेज प्योरिटी हो जाएगी। तो कितना हो जाएगा, परसेंटेज प्योरिटी पूछा है तो आंसर कितना हो जाएगा, एटी अपने पास आंसर हो जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट 150 ml of 0.1 m NaOH solution is mixed with the 0.1 m H2CO3 solution. If Ka1 and K2 of H2CO3 are this and this, find out the pH of POH of resulting solution. Dear students, calculate क्या करना है? POH of resulting solution. NaOH के स्टार्टिंग के इक्विवेलेंट अपने पास H2CO3 के साथ रिएक्ट करवा रहा है। पहले ये सॉल्ट न्यूट्रलाइज्ड होगा तो अपने पास बनेगा NaHCO3 plus H2। इसके कितने मिली इक्विवेलेंट हो गए? इसके मिली इक्विवेलेंट हो गए अपने पास 15। इसके कितने मिली इक्विवेलेंट हो गए? इसके मिली इक्विवेलेंट हो गए 10। तो कितने यूटिलाइज हो जाएँगे? 0 और 0। ये कितना रह जाएगा अपने पास? 5 रिमेनिंग रह जाएगा। ये कितना? 0, ये 10 और ये 10। जो ये 10 आगे बने हैं वो फिर से किसके साथ करेंगे? NaOH के कितने मिली इक्विवेलेंट रिमेनिंग है? 5। ये किसके साथ करेंगे? NaHCO3 के साथ रिएक्ट करेंगे। क्या बन जाएगा अपने पास? Na2CO3 plus H2O बन जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, इसके मिली इक्विवेलेंट कितने? 5। इसके कितने बने? 10। इसके कितने? 0 और 0। फाइनली इसके कितना हो जाएगा अपने पास? 0, इसके 5, इसके 5 और इसके 5। तो कैसा क्या बन गया? बेसिक एसिडिक बफर बन गया। एसिडिक बफर बन गया। तो इसके लिए अपने पास pH is equal to यहां कौन सा है? Ka2 है, तो अपने पास pKa2 plus log salt upon acid हो जाएगा। तो pH is equal to pK2 कितना हो गया? pK2 अपने पास 13 हो गया, प्लस log ये कितना हो गया? 5 बाई 5। तो POH, pH is equal to कितनी हो जाएगी? 13 हो जाएगी। तो pOH कितना हो गया अपने पास? pOH बराबर 1 हो जाएगा। तो कितना आंसर आ जाएगा अपने पास? 1 आंसर इसका आ जाएगा फिफ्थ का। Okay dear students, next discuss करते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। K for the M plus is 10 to power minus 9. pH of the buffer solution having the concentration of M plus is 10 time of MOH will be. Dear students, अपने पास MOH और M plus ये अपने पास कॉन्जुगेटेड एसिड बेस है, कॉन्जुगेटेड एसिड बेस है। अगर अपने पास कॉन्जुगेटेड एसिड बेस है तो इसके लिए अपने पास Kb होता है और इसके लिए अपने पास Ka होता है, तो ये Kw के इक्वल होता है। डी स्टूडेंट्स, ये हो गया 10 टू पावर M plus के लिए K given है, तो ये अपने पास K हो गया। यहां से अपने को Kb calculate करना है, तो Kb हम कैलकुलेट कर लेते हैं। ये Kb into K कितना हो गया? 10 to power minus nine is equal to 10 to power minus fourteen. तो अपने पास ये Kb आ गया, वो Kb आ गया 10 टू पावर माइनस फाइव।
Ten to power minus five. ये बफर सॉल्यूशन है, तो बेसिक बफर सॉल्यूशन के लिए pOH is equal to pKb plus log concentration of salt upon concentration of base. ये अपने पास कंसंट्रेशन ऑफ बेस, तो pOH is equal to अपने पास कितना आ गया, 5 plus log 10 divided by 1, तो pOH कितना हो गया, 6 हो गया, और pH कितना हो गया, माइनस फोर्टीन, कितना हो गया, 8 हो गया। तो अपने पास इसका आंसर कितना आ जाएगा, 8 अपने पास इसका आंसर आ जाएगा। Okay dear students, next check करते हैं। pH 7 number, pH of 0.5 m aqueous solution of sulphuric acid, H2SO4 है जो आयोनाइज्ड होगा वो इस तरह से आयोनाइज्ड होगा, 2H plus plus SO4 minus two. H plus ion की कंसंट्रेशन होगी, अगर इसकी C है तो इसकी 0 और 0, फाइनली इसकी कितनी आ जाएगी 0, 2C और C, तो इसकी कंसंट्रेशन हो जाएगी 2 इंटू zero point zero zero five अपने पास, तो ये हो जाएगी H plus ion की concentration ten to power minus two, तो pOH is equal to अपने पास कितना हो जाएगा आंसर, 2 हो जाएगा, और pH का आंसर कितना हो जाएगा, 2 अपने पास आंसर आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट चेक करते हैं 8 number, the pH of 0.2 m ammonia solution which is 5% ionized, ये 5% आयोनाइज्ड होता है, तो H plus ammonia क्या है, अमोनिया बेस है, बेस है तो इसके लिए अपने पास OH minus ion is equal to कितना होता है, OH minus ion is equal to C alpha होता है। C कितना होता है अपने पास 0.02, अल्फा कितना हो गया अपने पास, अल्फा 5% आयोनाइज्ड हो गया, 5 डिवाइडेड बाई 10, 5 डिवाइडेड बाई 100, तो अपने पास यहाँ पे कितना आ गया OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन, OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन हो जाएगी वो अपने पास आ, कितना हो गया, five, five into ten, ten to power minus three हो जाएगी। तो pOH अपने पास कितनी हो गई, 3 हो जाएगी। तो pH अपने पास कितनी हो जाएगी, pH अपने पास 11 हो जाएगी। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो अपने पास इसका आंसर आ जाएगा 11, तो अपने पास इसका आंसर आ गया, वो आंसर आ गया 11। Okay dear students, next check करते हैं। नेक्स्ट अगर हम चेक करते हैं तो देखना Next 9 number, the amount of acetic acid in 1 litre of its solution alpha is 2% and K is equal to this. तो डियर स्टूडेंट्स अपने पास K is equal to होता है वो एसिटिक एसिड है तो K is equal to C alpha square होता है। K गिवन है 2 into ten to power minus five, C हमें कैलकुलेट करना है, अल्फा 2% हो गया, 2% का मतलब 2 divided by 100 into K is equal to C alpha square होता है, और ये हो गया 2 डिवाइडेड बाई 100। यहां से 2 से 2 कैंसिल हो गया और इसे देखें तो ये आ गया अपने पास 100 से C is equal to 1 by 2 into ten to power minus five into ten to power four, ये हो गया ten to power minus one, ये आ गया अपने पास C is equal to five into ten to power minus two. ये कंसंट्रेशन किसकी आ गई, एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड की कंसंट्रेशन CH3COH ये होनी चाहिए 5 into ten to power minus two. तो M is equal to अपने पास होता है W अपॉन MW, और V किस में होना चाहिए, लीटर में होना चाहिए। तो अपने पास M हो गया 5 into ten to power minus two M is equal to W calculate करना है, एसिटिक एसिड 60 होता है, 1 होता है, और 60 से यहाँ W कैलकुलेट करें तो कितना आ रहा है अपने पास, 60 से 1, तो ये कितना हो रहा है 3 ग्राम अपने पास आंसर आ रहा है। तो आंसर कितना हो जाएगा अपने पास 3 ग्राम हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं। A certain buffer solution contain equal concentration of A plus and HA. pH of buffer solution will be. pH of buffer solution will be बात करें तो बफर सॉल्यूशन के लिए pH is equal to होता है pK plus log salt upon acid, salt upon acid की कंसंट्रेशन। अगर pH is equal to pK कितना हो गया K ten to power minus three, तो pK कितना हो गया 3 प्लस लॉग इक्वल कंसंट्रेशन है सॉल्ट की और अपने पास एसिड की, तो ये कितना हो गया 1 आ जाएगा। तो pH is equal to कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा। इसका आंसर कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, ये आपने पेपर का सॉल्यूशन डिस्कशन किया हमने। Okay, all the best for the next exam. Okay dear students.